हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग चैनल defence wallah पर, जहां पर SHAKTI 2.0 बैच के अंदर हम लोग करेंगे NDA का कंप्लीट Crash Course. और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक ऐसा चैप्टर जो कि बेसब्री के साथ आप लोगों ने इंतजार किया था, और वो है कैलकुलस। यस, कैलकुलस, जहां पर हम लोग शुरुआत करेंगे अपना limits and continuity के बारे में बात करते हुए। हम लोग जानेंगे कि limits के सवालों को कैसे सॉल्व करना है। देखिए, limits, Continuity, Differentiability, अगर आप इसे गहन चिंतन के साथ समझना चाहते हैं तो भाई ये दो घंटे में तो मुमकिन नहीं है। मैं आपको ये चीज जरूर बताऊंगा कि limits, Continuity, Differentiability के सवाल सॉल्व कैसे करने हैं। आइडिया जरूर मिल जाएगा कि कैलकुलस है क्या, किस तरीके से हमें बात करनी है। भाई न्यूटन ने अपनी बातें प्रूव करने के लिए ये सारी चीजें समझा दी है ना, तो कहीं बहुत तो इंपॉर्टेंट चीज है, बिल्कुल है। तो इस इंपॉर्टेंट चीज को हम लोग अभी देखेंगे कि NDA में किस हद तक इनका इस्तेमाल होता है, किन हदों तक इसके सवाल पूछे जाते हैं, और वो सारी चीजें मैं आपको बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा। आपको क्या करना है, आपको मेरी बातों को बहुत ध्यान से सुनना है। आज ही हम लोग लिमिट, Continuity एंड Differentiability तीनों के बारे में बात करेंगे और बहुत सीधे तरीके से बात करेंगे, ना घुमाकर ना कुछ, बिल्कुल सीधा तरीका। तो आज कैसे शुरुआत करें मेरे दोस्तों, आज हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले limits को समझने से कि limits क्या होते हैं और limits हमें किस तरीके से एग्जिस्टेंस करवानी है वो देखेंगे। फिर Continuity ऑफ अ Function देखेंगे कि कब Function कॉन्टिन्यूस होता है कब नहीं होता है, एंड then Differentiability बात करेंगे कि Function अगर कॉन्टिन्यूस है तो डिफरेंशिएबल कहां पर है कहां पर नहीं है, है ना, बात समझ में आती है। ये हमारा पूरा वॉकथ्रू रहेगा जो कि बेसिक्स है हमारे पूरे कैलकुलस वाले पार्ट का। और सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा limits के ऊपर। तो चलें शुरुआत करते हैं मेरे दोस्त limits के ऊपर। ये रहा limits, जो कि हमें बेसिक बेसिक तौर पे, मोटे मोटे तौर पे जो हमें मार्क्स दिलाएगा वो है कि सर एलएचएल और आरएचएल को बहुत अच्छे से करीब से जान लो। कैसे जान लो बेटा, देखो ऐसा है, कोई Function आपके सामने मैं ड्रॉ करता हूं, जरा आराम से समझिएगा कि एक Function हम लोग आपके सामने ड्रॉ करते हैं और मैं कहता हूं कि ये Function इस तरीके से, यहां देखना बेटा, इस तरीके से ये Function ऐसे करके यहां पर नॉट डिफाइंड है और यहां पर हमारे पास क्या है, आगे डिफाइन हो रहा है। तो इस Function को मैं क्या लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं कि सर ये Function एक एफ एक्स Function है जिसके अंदर ये टू डिफाइन कर रहा है, कब, जब x की वैल्यू टू नहीं है। ये बहुत ज्यादा मोटा पेन है, हम लोग थोड़ा पतला कर लेते हैं। ओके, हम क्या कह रहे हैं कि सर ये एक एफ एक्स फंक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है जिसमें एफ एक्स जो है वो टू है जब भी एक्स की वैल्यू टू नहीं है, और सर नॉट डिफाइंड है, नॉट डिफाइंड है जब एक्स की वैल्यू टू है, यानी जब हमने एक्स की वैल्यू को टू रखा होगा, यहां पर एक्स की वैल्यू जब टू रखा होगा तब वैल्यू हमारी कैसी है सर, नॉट डिफाइंड है, वैल्यू नॉट डिफाइंड है। एल्सवेयर हर जगह पे कितना है एफ एक्स, एफ एक्स हमारे टू के बराबर है। ये इस तरीके का कोई फंक्शन है। तो हम अगर ये कहना चाहें कि सर इस फंक्शन का लिमिट क्या होगा at x equals to two पर, तो आप कहेंगे कि सर टू पर तो वैल्यू डिफाइन ही नहीं हो रही है, तो हम क्या करें, हम क्या बताएं। तो हम कहते हैं कि भाई चलो मान लो वहां पर जमीन पे आपने कर दिया सेंटर ऑफ अर्थ तक का गड्ढा, लेकिन उसके बाजू में तो कुछ होगा, जहां गड्ढा खत्म हुआ होगा बेटा एग्जैक्टली वहां पर देखो जहां पर गड्ढा नहीं होगा तो वो तो कोई ना कोई हाइट होगी, तो वहां से हाइट मेजर करेंगे। हम कहेंगे कि सर टू के जस्ट लेफ्ट में, टू के जस्ट लेफ्ट में और टू के जस्ट राइट में, तो ये वाली जगह ले लो बेटा, एक ये वाली जगह ले लो, एक ये वाली जगह ले लो, इनको कहते हैं नेबरहुड ऑफ टू। सर अगर ये थ्री होता तो वो नेबरहुड ऑफ थ्री हो जाते, है ना। तो ये है नेबरहुड ऑफ टू। इसे मैं बोलता हूं बेटा टू प्लस एच बोलता हूं और इसे मैं टू माइनस एच बोलता हूं। मैं क्या बेटा हर कैलकुलस पढ़ने वाला बंदा ऐसा ही बोलेगा कि ये टू का पॉजिटिव नेबरहुड है और ये टू का नेगेटिव यानी लेफ्ट वाला नेबरहुड है। टू से थोड़ा सा बड़ा नंबर और टू से थोड़ा सा छोटा नंबर। तो वहां पर अगर हम लोगों ने वैल्यू डिफाइन करने की कोशिश करी तो आप कहोगे सर इस वक्त वैल्यू कितनी आई, सर टू आई। कितनी आई, टू आई। यहां पर वैल्यू डिफाइन करने की कोशिश करी तो आपने कितना बोला सर, टू आया। एफ की वैल्यू टू प्लस एच पे, एफ की वैल्यू टू प्लस एच पे कितनी आई सर, टू प्लस एच पर भी टू आई। एफ की वैल्यू टू माइनस एच पर भी कितनी आई, टू आई। लेकिन सर एफ टू पर हमें नहीं मालूम है कि फंक्शन क्या है, तो हम बोलेंगे नॉट डिफाइंड। क्या बोलेंगे, नॉट डिफाइंड। तो जिन बच्चों को दिक्कत होती है लिमिट और Continuity के बेस में कंडीशन को समझने में, दोनों में जो मेजर डिफरेंस है वो समझने में, वो मैं आपको बता देता हूं कि ये फंक्शन सर x बराबर टू पर डिफाइन नहीं है, लेकिन इसका लेफ्ट वाला जो नेबरहुड है वो हमें जो वैल्यू देता है वही राइट वाला नेबरहुड भी सेम वैल्यू देता है। तो इस तरीके के फंक्शन में हम बोलेंगे कि सर लिमिट तो एग्जिस्ट करती है। सर एक ऐसा फंक्शन बनाकर बताओ जिस पे लिमिट एग्जिस्ट ना करे, तो वो बताओ। चलो देखो, हमने कहा कि सर एक और फंक्शन बनाते हैं, लीजिए एक और फंक्शन बनाते हैं। हमने कहा कि भाई ये फंक्शन जो है, ये फंक्शन अगर आप लोगों ने कहीं ना कहीं तो जरूर देखा होगा, कमेंट्स में लिखकर बताएं कि किस तरीके का फंक्शन होता है। मैं थोड़ा सा इसे और अच्छे से बना देता हूं।
ठीक है, इस तरीके का फंक्शन है। तो हमने कहा कि सर ये वैल्यू कितना है, ये वैल्यू टू है, ये वैल्यू टू है तो सर टू पर फंक्शन कहाँ डिफाइन हो रहा है, सर टू पर फंक्शन डिफाइन हो रहा है टू, है ना। सर टू पर यहां नॉट डिफाइंड है, लेकिन अगर मैं टू का जस्ट लेफ्ट देखूं, जस्ट लेफ्ट देखूं तो ये वाला पॉइंट देख लूं, और टू का जस्ट राइट देखूं तो टू का ये वाला पॉइंट देख लूं, तो ये वाला पॉइंट हो जाएगा टू माइनस एच और ये वाला पॉइंट हो जाएगा टू प्लस एच। तो आपको सर जब टू माइनस एच पे डिफाइन करवाया फंक्शन तब आंसर कितना आया, वन आया। जब टू प्लस एच पर फंक्शन डिफाइन करवाया तो आंसर कितना आया सर, हमारे पास टू आया, यानी एफ टू माइनस एच हमारे पास कितना हो गया सर, ये वन हो गया, और एफ टू प्लस एच कितना हो गया सर, ये टू हो गया, है ना, टू हो गया। अब आप बोलोगे कि सर फंक्शन के लेफ्ट साइड में जो वैल्यू है और राइट साइड में जो वैल्यू है वो दोनों डिफरेंट है। वैल्यू कहां पर डिफाइन हो रही है that is not the concern, लेकिन लेफ्ट में जो वैल्यू है और राइट में जो वैल्यू है वो डिफरेंट है। तो आप कहोगे कि सर यहां पर एक खाई है, यहां पर एक खाई है, ये बंदा यहां से कूद सकता है, है ना, कूद सकता है, कूदना नहीं है लेकिन कूद सकता है, there is an option available, है ना, तो खाई है। यानी अगर आप ऐसे करके किसी फंक्शन की बात करते कि बेटा सर यहां पर खाई है, दोनों तरफ से खाई है, लेकिन यहां पर क्या है कि बंदा ऐसे करके जंप करके सेम लेवल पर आ सकता है, तो इस कंडीशन में हमारी लिमिट एग्जिस्ट करती है, लिमिट एग्जिस्ट करती है। लेकिन क्या हो कि एक जगह पर ऐसे खाई बन रही हो और दूसरी जगह पे कैसे खाई बन रही हो, ऐसे करके वापस खाई बन रही हो, तो अब इस बंदे को ऐसे करके जंप लेना पड़ेगा इस लेवल पे आने के लिए। तो हम कहेंगे सर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, नॉट एग्जिस्ट। ठीक है, क्यों नहीं करती है? क्योंकि सर लेफ्ट में जो भी फंक्शन की हाइट थी राइट में उस फंक्शन की हाइट के बराबर नहीं आया। यहां पर लेफ्ट में जो फंक्शन की हाइट थी राइट में भी वही फंक्शन की हाइट आ रही थी, तो दोनों तरफ से बराबर होगा तो लिमिट बोलेंगे एग्जिस्ट करती है, और दोनों तरफ अगर बराबर वैल्यू नहीं आ रही होगी तो हम लोग बोलेंगे लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। बात क्लियर हो गई? ठीक है, तो ये वाला हिसाब हम लोगों ने थोड़ा सा दिमाग में सेट कर लिया। अब लिमिट का लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट के नोटेशंस बेटा देख लो, this is really very important. LHL का मतलब होता है सर लेफ्ट हैंड लिमिट, और ये होता क्या है, ये कहता है कि सर जिस भी पॉइंट पर आप लिमिट निकालना चाहते हो उसको लेफ्ट साइड से निकालने के लिए आप माइनस का साइन देते हो कि अगर ये टू है तो सर ये टू माइनस एच हो जाएगा। कितना हो जाएगा? टू माइनस हो जाएगा। यहां पर इस तरीके से एफ एक्स निकालते हैं। और हमारे पास आर एच एल अगर हम लोग निकालना चाहते हैं that is right hand limit, तो ये बन जाएगा लिमिट एक्स टेंडिंग टू वही सेम पॉइंट, लेकिन प्लस वाली साइड से निकालेंगे तो ए प्लस हो जाएगा और एफ एक्स हो जाएगा। सर हमारे पास ये दोनों वैल्यूज कैसी होनी चाहिए सर? बराबर होनी चाहिए, तभी हम लोग बोलेंगे लिमिट एग्जिस्ट करती है, वरना नहीं करती है। जैसे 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 मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही बेसिक सा एग्जांपल लेकर चलता हूं और उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे कि एफ एक्स फंक्शन हम लोग दे देते हैं सर, इधर दे देते हैं x प्लस टू दे देते हैं for x less than two, और x का स्क्वायर दे देते हैं दोस्त for x greater than equal to two. अब इसे समझने के लिए सबसे पहले आप क्या करें बेटा, एक बहुत ही सिंपल सा अपने लिए अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करें कि ये हमारा हो गया पूरा real number line minus infinity से इंफिनिटी। सर बात कहां पर हो रही है, टू की बात हो रही है, ये रहा टू, तो टू के लेफ्ट वाले एरिया में हमें फंक्शन की वैल्यू क्या दी गई सर, टू के लेफ्ट वाले एरिया में x प्लस टू दी गई। फंक्शन टू के राइट वाले एरिया में कैसे डिफाइन किया गया सर, डिफाइन किया गया एक्स स्क्वायर के फॉर्मेट में। सर x बराबर टू पर फंक्शन कैसा डिफाइन किया गया, एक्स स्क्वायर के फॉर्मेट में डिफाइन किया गया। तो अब जब मैं यहां पर आपसे कहूंगा कि मुझे निकाल कर दीजिए एल एच एल, क्या निकाल कर दीजिए एल एच एल, तब आप कहेंगे कि सर वैल्यू टू डालने पर ये फंक्शन, ये फंक्शन कितना आंसर देगा। आप बोलोगे सर वैल्यू टू डालने पर ये फंक्शन टू प्लस टू यानी फोर आंसर देगा। राइट हैंड लिमिट की बात करें तो आप कहोगे कि सर राइट साइड में x की वैल्यू टू डालने पर कितना आंसर देगा। आप कहोगे सर राइट हैंड साइड से टू का स्क्वायर डालेंगे तो हमारे पास फोर आ जाएगा, और क्लियरली हम लोग ये बोलेंगे कि सर एल एच एल जो है इस कंडीशन में आर एच एल के बराबर आ रही है, तो ये एक लिमिट इसकी एग्जिस्ट करेगी, और लिमिट एग्जिस्ट करेगी तो बच्चा मेरे पास limit x tending to two, limit x tending to two f x कितना हो जाएगा, ये सर हो जाएगा हमारे पास चार के बराबर, क्योंकि लेफ्ट से भी वैल्यू चार आई और राइट से भी वैल्यू चार आती है। ये हम लोग आगे इससे इंप्लाई कर सकते हैं। ये बेसिक्स सभी को क्लियर हो जाता है मेरे दोस्त, है ना। चले फिर आगे, ये बात समझ में आ गई कि सर लिमिट एग्जिस्टेंस के लिए हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों, यानी जो फंक्शन हमें दिया गया है वो लेफ्ट में कितना डिफाइंड है और राइट में कितना डिफाइंड है, अगर ये दोनों वैल्यूज हमारी सेम हो जाती हैं तो हम कहेंगे कि सर ये फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट करता है। Continuity थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। तो होमवर्क क्या है सर, एक तो सर इस फंक्शन का आपको बताना है कि ये कौन सा फंक्शन है, है ना, कमेंट सेक्शन में। चले चलो आगे चलते हैं। सर लिमिट की डेफिनेशन समझ में आ जाती है। अब हम लोग कुछ सवाल यहां पर फटफट फटफट करेंगे सो that हमारा बेसिक्स अच्छे से क्लियर हो जाए। पहले सवाल में देखो बेटा यहां पर क्या कह रहा है कि हमारे पास जो फंक्शन डिफाइन हो रहा है ये मान लो हमारे पास माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी की बात हो रही है। फंक्शन जीरो पर चेंज हो रहा है तो जीरो के लेफ्ट में और जीरो के राइट में फंक्शन डिफाइन करते हैं और जीरो पर भी डिफाइन करते हैं। जीरो के लेफ्ट में sir function one minus two x work कर रहा है, जीरो के राइट में एक्स प्लस वन कर रहा है और जीरो पर भी एक्स प्लस वन कर रहा है, है ना। यहां देखेंगे, यहां बेटा देखो वन पर फंक्शन बदल रहा है तो वन के लेफ्ट में देख लो, वन के राइट में देख लो और वन पर देख लो। सर वन के लेफ्ट में फंक्शन एक्स स्क्वायर काम कर रहा है, वन के राइट में फंक्शन टू एक्स काम कर रहा है और वन पर भी फंक्शन टू एक्स ही काम कर रहा है। यहां आ जाते बेटा, यहां आ जाओगे तो यहां पर सर फंक्शन तो टूट ही नहीं रहा है, टूट ही नहीं रहा है। तो हम इसे ऐसे कहेंगे कि सर ये फंक्शन जो है ना वन पर तो नॉट डिफाइंड है, वन पर नॉट डिफाइंड है। आप वन रखकर देखो बेटा, आपको कोई आंसर नहीं मिलेगा, इनडेटर्मिनेट फॉर्म मिल जाएगा। तो वन के लेफ्ट में फंक्शन कैसा है sir, x square minus one upon में एक्स माइनस वन है, और वन के राइट में या फिर लेफ्ट में x square minus one upon में एक्स माइनस वन है, यानी दोनों तरफ सेम फंक्शन काम कर रहा है, है ना सर। जब बदल ही नहीं रहा है तो लेफ्ट में और राइट में दोनों तरफ रखेंगे, लेकिन जब हम एक्स की वैल्यू वन रखेंगे तब क्या हो रहा है सर, तब हमारा फंक्शन नॉट डिफाइंड बन जाता है, और फंक्शन नॉट डिफाइंड है तो सर हम लोग नॉट डिफाइंड ही लिखेंगे, अपनी तरफ से कुछ भी थोड़ी ना लिख देंगे। फंक्शन कैसा हो गया सर, नॉट डिफाइंड हो गया। यहां आ जाइए दोस्त, यहां पर भी सेम चीज हम लोग लिख लेते हैं कि ये देखिए ये वन पर फंक्शन बदल रहा है तो वन के लेफ्ट में और वन के राइट में देख लीजिए। वन के लेफ्ट में वन माइनस टू एक्स चल रहा है, वन के राइट में एक्स प्लस वन चल रहा है और वन पर भी फंक्शन एक्स प्लस वन चल रहा है। यहां आ जाइए मेरे दोस्त, यहां पर आप कहेंगे सर फंक्शन टू पर टूट रहा है, टू के राइट में फंक्शन टू एक्स चल रहा है, टू के लेफ्ट में फंक्शन एक्स स्क्वायर चल रहा है और टू पर भी फंक्शन कितना चल रहा है सर, टू एक्स चल रहा है। ओके, तो ये सारा आप लोगों ने पहले तो अपने मेंटल फॉर्म में आपने इसको समझ लिया कि कौन सा फंक्शन कहां पर किस इंटरवल के अंदर डिफाइंड है। तो इट इज सेइंग दैट कि सर अगर मैं एल एच एल निकालना चाहता हूं तो मैं ये जीरो वैल्यू को लेफ्ट वाले फंक्शन में सब्सटीट्यूट करूंगा, तो वन माइनस जीरो कितना आ जाएगा दोस्त, वन आ जाएगा। सर राइट हैंड लिमिट निकालना चाहता हूं तो मैं इस जीरो को राइट वाले फंक्शन में सब्सटीट्यूट करूंगा तो जीरो प्लस वन वन आ जाएगा, और आप कहोगे कि सर एल एच एल बराबर आर एच एल हो जाता है, तो आप बोलोगे लिमिट, लिमिट इस फंक्शन का एक्स पर कितना, जीरो पर क्या आ रहा है सर, वन आ रहा है, है ना दोस्त, वन आ रहा है। यहां देखेंगे सर, यहां लेफ्ट हैंड लिमिट अगर निकालना चाहते हैं तो ये कौन सा वैल्यू है सर, वन है। वन को मैं लेफ्ट वाले फंक्शन में डालूंगा तो क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा वन। राइट हैंड लिमिट निकालूंगा तो आप कहेंगे सर वन इंटू टू करेंगे तो राइट वाले फंक्शन के हिसाब से, कौन से राइट वाले फंक्शन के हिसाब से ये टू आ जाएगा। सर एल एच एल और आर एच एल हमारा बराबर नहीं है, यानी हम बोलेंगे limit x tending to one f x does not exist. क्यों? क्योंकि सर हमारा आर एच एल और एल एच एल बराबर नहीं है, नहीं है, है ना, नहीं है। आगे देखो दोस्त, अब आप कहोगे कि सर यहां से एल एच एल अगर मैं निकालूंगा तो वन मैं इसमें डाल सकता हूं, लेकिन सर वन इसमें फिर से डालेंगे तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा। अब यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आता है कि सर जब हम वन के लेफ्ट वाली वैल्यू डाल रहे हैं तो कॉमनली स्पीकिंग आप वन नहीं डाल रहे हो, वन से थोड़ी सी छोटी कोई वैल्यू डाल रहे हो, थोड़ी सी इत्तू सी छोटी, है ना, तो वो वन तो नहीं है। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि सर ये जो एक्सप्रेशन है दैट इज एक्स का स्क्वायर माइनस वन अपॉन में एक्स माइनस वन, इसे आप फैक्टराइज कर सकते हो। कैसे? ऐसे करके, है ना। तब आप कहोगे सर मैंने वन तो नहीं डाला, मैंने कुछ भी डाला लेकिन वन नहीं डाला, तो ये कभी वैल्यू जीरो और जीरो नहीं हो सकती, तो कैंसिल हो जाएगा और इसका एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, एक्स प्लस वन। तब मैं वन को कहां डालूंगा बेटा, एक्स प्लस वन में डालूंगा, जो लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू हो जाएगी, तो ये हो जाएगा one plus one that is two हो जाएगा। और आर एच एल निकालेंगे तो हम कहेंगे सर यहां से भी सेम फंक्शन ही काम कर रहा है, तो वन प्लस वन यहां से भी टू आ जाएगा। अब अगर टू आ जाएगा तो बच्चे मैं क्या बोलूं कि sir limit f x, limit x tending to one जो है, यहां पर एफ एक्स किसके बराबर है सर, टू के बराबर है, दोनों साइड से हमारे पास वैल्यू टू आ रही है। ठीक है दोस्त, यहां देख लो सर, यहां से एल एच एल अगर हम लोग निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा सर, ये वन हमें यहां पर डालना है लेफ्ट वाले फंक्शन में, तो वन माइनस टू यानी माइनस के वन हो जाएगा। आर एच एल निकालेंगे तो दोस्त यहां पर मैं वन इस वाले फंक्शन में डालूंगा तो ये वन प्लस वन टू हो जाएगा। तो sir clearly limit x tending to one जो है एफ एक्स पर डज नॉट एग्जिस्ट, क्योंकि सर एल एच एल और आर एच एल बराबर नहीं आए हैं। यहां देख लो सर लेफ्ट हैंड लिमिट अगर मैं निकालूंगा तो ये कितना हो जाएगा, ये टू वैल्यू मैं इस वाले फंक्शन में डालूंगा तो ये हो जाएगा टू का स्क्वायर यानी हो जाएगा फोर। आर एच एल अगर मैं निकालूंगा तो ये टू मैं इस वाले फंक्शन में डालूंगा तो ये हो जाएगा टू इंटू टू यानी कि फोर। तो आप कहोगे कि सर इस वाले क्वेश्चन में limit x tending to two f x जो है वो हमारे पास किसके बराबर आ जाता है बच्चे, फोर के बराबर आ जाता है। So these are the basic concepts. I hope आप लोगों को बातें अच्छे से समझ में आ गई हैं, है ना। चलें फिर आगे। चलो अब ऐसा होता है कि सर अपना फंक्शन चेंज नहीं हो रहे होते हैं, कुछ फंक्शंस के ऊपर हम लोग डायरेक्टली बात कर रहे होते हैं, Indeterminate Forms वगैरह आती हैं, लेकिन उससे पहले हम लोग ये कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ limits को देख लेंगे। बहुत ही सीधी सी चीज है बेटा, बहुत सीधी सी चीज है। क्या बोल रहा है कि सर लिमिट जो है वो एडिशन और सब्ट्रैक्शन के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, है ना, ठीक है, तो नो इश्यूज। सर लिमिट जो है वो प्रोडक्ट के ऊपर भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, तो देखो अब ये दोनों फंक्शंस के limits का प्रोडक्ट हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये कांस्टेंट जो है बेटा लिमिट से बाहर आ जाता है, ये प्रॉपर्टी है, ठीक है। यहां कह रहा है कि सर अगर मैं किसी फंक्शन की पावर एन निकालता हूं तो इसे मैं समझा देता हूं। ये कहता है कि सर अगर मैं मान लीजिए limit extending to 30 degree, है ना, क्या निकाल रहा हूं बेटा, साइन एक्स, साइन की पावर टेन एक्स निकाल रहा हूं, तो ये कहता है कि sir limit extending to 30 degree क्या कर दो सर, आप इसे साइन एक्स की लिमिट निकाल कर उसकी पावर टेन कर दो, ये कहना चाहता है। बात समझ में आ गई कि सिर्फ फंक्शन की पावर टेन नहीं, आप लिमिट की पावर भी टेन कर सकते हो। तो this is the idea. Okay, next ये कह रहा है सर डिस्ट्रीब्यूटिव होता है ये हमारा लिमिट किसके ऊपर, डिवीजन के ऊपर भी होता है, लेकिन डिवीजन में ये बात ध्यान रखें कि कभी भी नीचे वाली चीज जो है वो जीरो ना हो जाए ताकि नॉट डिफाइंड ना बने। तो ये बात याद रखें कि सर ये जो जी एक्स है ये जीरो नहीं होना चाहिए, ये जीरो नहीं होना चाहिए, बाकी आप इसमें लिमिट डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। ओके, चलिए आगे देखते हैं। यहां से सर ये प्रॉपर्टीज तो बिल्कुल बेसिक्स हैं। अब हम बात करेंगे कि हमारे पास सेवन Indeterminate Forms हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और सात। ठीक है बच्चे, देखो ये वाले तीन जो हैं दोस्त, ये तीन जो हैं, ये तीन थोड़े से डिफिकल्ट वाले हैं, लेकिन इनका करने का तरीका एक जैसा था क्योंकि ये पावर्स में चले जाते हैं। और ये चार जो हैं इनके ऊपर सवाल बनते हैं, ठीक है, बार बार बनते हैं। ये मेरे ख्याल से नहीं, ये इन्फिनिटी इंटू इन्फिनिटी नहीं है, ये हमारे पास इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी होगा। मैं इसे करेक्शन कर देता हूं, दिस इज करेक्शन, ये इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी होगा। ठीक है दोस्त, तो इसको ठीक से करो सर, अभी भी दिख रहा है ये। ओके जी, अब करेंगे हम लोग यहाँ पे इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, डन है भाई। चलो सर बात समझ में आ गई, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी हो जाएगा। अब इसमें आपको यह समझना है कि पहले चार जो हैं ये हमें थोड़ा एल्जेब्रा लगाकर सॉल्व करना होता है, और अगले तीन जो हैं इसमें हमें लॉगरिथम को इंट्रोड्यूस करना पड़ता है, क्योंकि पावर्स का खेल चालू हो गया है तो लॉगरिथम ही इसको सिंप्लीफाई कर पाएगा। समझ रहे हैं ना? तो हम लोग कौन-कौन सी स्ट्रैटेजीज की बात करेंगे बेटा? पहले की बात है डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन, अगला है एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन, ये भी एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन में आता है, लिमिट थ्योरम्स हो गए और L'Hospital's Rule हो गए। ये हमारे सभी के सभी आपको आने चाहिए, बहुत अच्छे से आने चाहिए, ताकि आप किसी भी क्वेश्चन को बड़े आराम से क्रैक कर सकें। डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन क्या बोलता है? डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन तब बोलता है कि सर हम लोग तब डायरेक्ट वैल्यू को डाल देंगे जब हमारे पास Indeterminate Forms नहीं आ रहे होंगे। ये इनमें से कोई भी आंसर अगर आपका नहीं आ रहा होगा तो आप डायरेक्टली सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। मैं भी एग्जांपल्स के थ्रू आपको सारी बातें समझाऊंगा। फिर एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन क्या कहता है कि सर अगर मेरे पास जीरो अपॉन जीरो या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी जैसी कोई चीज आ रही है, या फिर इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी जैसी कोई चीज आ रही है, इन चारों में से कुछ भी आ सकता है। There are different kinds of problems, ठीक है। इन चारों में से, पहले चारों में से कुछ भी अगर आ जाता है तो हम लोग एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन करते हैं तीन तरीकों से। कैसे बेटा? एक तो होता है फैक्टराइजेशन, एक होता है रेशनलाइजेशन, और इन्फिनाइट limits में हम लोग डिवीजन कर रहे होते हैं। तीन एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन होता है, वो मैं आपको समझाऊंगा तीनों को, ठीक है।
एंड उसके बाद फिर बेटा जब हम लोग ये तीन एल्जेब्राइक मैनिपुलेशंस को समझ लेते हैं तो उसके बाद हमारे पास आते हैं लिमिट थ्योरम्स कि अगर मैं किसी में एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन नहीं कर पा रहा हूं या फिर मैं उनको रिमूव नहीं कर पा रहा हूं जो भी Indeterminate फॉर्म आ रहे हैं, एक्चुअली में Indeterminate फॉर्म को हमें रिमूव करना होता है एल्जेब्रा की मैनिपुलेशन करके, यानी प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड या रेशनलाइजेशन जैसी चीजें करके हमें Indeterminate फॉर्म को रिमूव करना होता है। अगर हम रिमूव नहीं कर पा रहे हैं तो हमारे पास कुछ स्टैंडर्ड लिमिट थ्योरम्स हैं जिनका इस्तेमाल हम लोग डायरेक्ट करेंगे, क्योंकि वो ऑलरेडी प्रूवन है, वो पहले से बता दिए गए हैं और वो बताए हुए जो हमारे पास लिमिट की वैल्यूज होंगी उन्हें हम लिमिट थ्योरम्स कह के उनको डायरेक्टली यूज कर रहे होंगे whenever there is a question regarding to the problem. फिर उसके बाद हम लोग आते हैं यहाँ पर L'Hospital's. L'Hospital's आप सभी जानते हैं बेटा, ये ब्रह्मास्त्र है, इसका इस्तेमाल करके आप बड़े ही आराम से, बड़े ही प्यार से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, है ना। तो यहां से हम लोग सभी सवालों को एक एक करके आ, करेंगे, L'Hospital's Rule को भी समझेंगे, मजेदार तरीका है। इसके लिए थोड़ा डेरिवेटिव्स आप लोगों को आना चाहिए। जिन बच्चों को डेरिवेटिव्स नहीं आता है वो थोड़ा बोलेंगे कि सर आप कुछ कर रहे हो लेकिन हमें नहीं बता रहे हो, तो भाई अब देखो कुछ तो चीजें जरूरत होती ना, एक ऑर्डर में तो चलना पड़ेगा ही पड़ेगा। तो कोई बात नहीं, डेरिवेटिव्स आप इलेवेंथ क्लास की अगर आपको बेसिक डेरिवेटिव्स आती है तो आप कर सकते हो, ठीक है, और शायद से ट्वेल्थ क्लास की बहुत ही कम जरूरत पड़े, लेकिन कर लेंगे। चलो तो एक एक करके मैं एग्जाम्पल के बेसिस पर समझाता हूं कि आपको कहां पर क्या करना है, कैसे करना है। लिमिट थ्योरम्स आप लोग देख लो बच्चे, ये हमारे पास डायरेक्ट रिजल्ट्स होते हैं जो आप लोगों को जब भी कहीं पर दिखे तब लगाना है। मैं इनके साथ आपको एक खेल करना सिखा देता हूं। जैसे बच्चा यहां पर आपके पास लिखा हुआ है लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो, ठीक है, और यहां पर लिखा हुआ है साइन एक्स अपॉन में एक्स। तो कुछ बच्चों के डाउट यहां से बहुत सारे आते हैं, और ये बेटा जैसे साइन एक्स अपॉन में एक्स लिखे हैं इसका मतलब मैं, मैं सारे पे ऐसा कुछ ना कुछ कर सकता हूं। अब बच्चों को सबसे पहला डाउट ये आता है कि सर लिमिट एक्सटेंडिंग टू अगर जीरो की जगह पर पाई बाई थ्री लिखा हो तब बेटा साइन एक्स अपॉन में एक्स क्या सर वन आएगा? क्या ये डाउट सही है या गलत है? तो सबसे पहला डाउट अपने मन में डालो कि क्या मेरे पास जीरो डालने पर वन आ रहा था, क्या मेरे पास आंसर जीरो डालने पर वन आ रहा था? तो आप कहोगे सर साइन जीरो कितना होता है? सर साइन जीरो तो जीरो होता है। बेटा नीचे भी जीरो आ गया तो ये क्या बन गया? ये बन गया अंडा अपॉन अंडा, है ना, ये बन गया अंडा अपॉन अंडा यानी जीरो अपॉन जीरो। तो ये एक Indeterminate फॉर्म है। तो हमने कहा सर ये तो आंसर हो नहीं सकता, यहाँ तो वैल्यू पता नहीं क्या गड़बड़ हो गया है। तो हम इसे क्या करते हैं दोस्त, हम कहते हैं कि लिमिट थ्योरम हम लोगों ने थोड़ा कैलकुलेशन वगैरह किया, साइन के जो एक्सपोनेंशियल सीरीज होते हैं, ठीक है, जो सीरीज के एक्सपेंशन से हम लोगों ने एक डेरिवेटिव को यहां पर निकाला कि यहां से साइन एक्स अपॉन में एक्स अगर करेंगे तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, हमारे पास वन आंसर आ जाएगा जब मैं एक्स बराबर जीरो या एक्सटेंडिंग टू जीरो पर चेक करूंगा।
ठीक है। अच्छा तो क्या इसका आंसर वन होना चाहिए? लेकिन नहीं बेटा, मैंने यही तो बोला कि डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन कब करना है, हमें वैल्यू तब करनी है डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन जब हमारे पास इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं आ रहा हो। ध्यान से देखना दोस्त, अगर मैं यहां पर डायरेक्टली सब्स्टिट्यूट करता तो आप कहते सर x की वैल्यू पाई बाई थ्री यहां डालता तो साइन पाई बाई थ्री कितना होता है सर, साइन पाई बाई थ्री होता है रूट थ्री अपॉन में टू। नीचे अगर डालता तो बेटा ये कितना हो जाता, पाई अपॉन में थ्री हो जाता। सर इसमें तो कुछ वैल्यू निकल कर आ जाएगी, कितनी बेटा, थ्री रूट थ्री अपॉन में टू पाई आ जाएगी। तो इसका जो लिमिट होगा दोस्त ये होगा, ना कि वन होगा। क्यों? क्योंकि सर इनडिटर्मिनेट फॉर्म तो आई ही नहीं ना, नहीं आई ना दोस्त। तो हम लोग यहां पर डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन करेंगे जब हमारे पास जीरो अपॉन जीरो नहीं बन रहा होगा। यानी मेरे कहने का सेंस ये है कि सर जब sine x tending to zero होगा और साइन एक्स अपॉन में एक्स होगा तभी इसका आंसर वन होगा, तभी इसका आंसर वन होगा। अगर आपने कोई और लिमिट ले ली तो ऐसा नहीं, ऐसा काम नहीं चलेगा कि आप बोल रहे हो और कहीं कुछ भी लगा दिया और उसका आंसर वन लिख दिया, नहीं, ऐसे नहीं चलेगा, है ना। बात समझ में आ गई। दूसरा डाउट मैं आप लोगों को बता देता हूं मेरे दोस्त, ठीक है। दूसरा डाउट बच्चों को यह समझ में नहीं आता है कि अगर सर यहां पे लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो हम लोगों ने फिक्स कर दिया, बट यहां पर साइन टू एक्स लिखा हुआ, नीचे बेटा एक्स लिखा हुआ है, अब बच्चा बोलता है कि सर इसका आंसर वन आएगा क्या, इसका आंसर वन आएगा क्या? नहीं सर, इसका आंसर भी वन नहीं आएगा, क्योंकि हमारे गेम में ये बोला जाता है कि सर अगर इधर हमारे पास x है तो इधर भी हमारे पास x ही होना चाहिए। तो इसका मतलब सर अगर इधर मेरे पास टू एक्स है तो इधर मेरे पास टू एक्स होना चाहिए। तो सर इसे एक टू अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक टू से हम लोग डिवाइड कर दें, कर दो सर, अब ये बन गया। इसके ऊपर बेटा आप लोग क्या लगा दोगे लिमिट थ्योरम, तो ये वन हो जाएगा और ये मल्टीप्लाई में बेटा टू हो जाएगा। नाउ इसका आंसर कितना हो जाएगा दोस्त, इसका आंसर टू हो जाएगा। This is the beauty of limit theorems, ठीक है। तो हर जगह ऐसा कहीं पे भी फिट नहीं करना है, जहां लग रहा होगा वहीं पर लगाना है, क्योंकि हम इन्हें एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन से नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलो देखो, अब मैं आपको L'Hospital रूल्स के बारे में भी बता देता हूं। L'Hospital रूल्स क्या कहता है? ये कहता है कि सर अगर मेरे पास zero upon zero, infinity by infinity या फिर कोई और फॉर्म आ जाए, सिर्फ पावर वाली छोड़ के, है ना, वो फॉर्म्स आ जाए, तो सर ये कहता है कि हम लोग न्यूमरेटर को अलग डिफ्रेंशिएट कर दें, डिनोमिनेटर को अलग डिफ्रेंशिएट कर दें, तो हमारे पास ये फंक्शंस बन जाएंगे।
अभी भी अगर जीरो अपॉन जीरो या कोई भी Indeterminate फॉर्म आती है तो हम सर फिर से डिफ्रेंशिएट करने के लिए एलिजिबल हैं। हम लोग इस फंक्शंस को फिर से डिफ्रेंशिएट करके बराबर लग सकते हैं। ऐसा हम लोग कब तक कर सकते हैं सर? ऐसा हम लोग तब तक कर सकते हैं जब तक दुनिया पूरे सूरज का एक चक्कर ना लगाकर आ जाए, तब तक हम लोग ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, आप उसके आगे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। लेकिन हमें कब तक करना है? हमें तब तक करना है जब तक लिमिट जो है या तो कोई फाइनाइट वैल्यू ना बन जाए, जब तक मैं डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन लगाने योग्य ना बन जाऊं, या फिर प्लस इंफिनिटी ना आ जाए या फिर माइनस इंफिनिटी ना आ जाए, यहां पर आकर आपको रोक देना है। तो उसके आगे जो आप कर रहे हो अब आप वो गलत कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि लिमिट आपकी या तो एग्जिस्ट करनी थी या तो नहीं करनी थी, ठीक है। आपको जो Indeterminate फॉर्म आ रहा है ये आपको कोई इंफॉर्मेशन देने से मना कर रहा है, आपको ये ये भी नहीं बोल रहा कि लिमिट एग्जिस्ट कर रही है या फिर नहीं कर रही है। आप अपनी तरफ से मन में मत बनाओ कि Indeterminate फॉर्म का मतलब होता है कि लिमिट नहीं एग्जिस्ट कर रही है, कर रही होगी, आपको पता नहीं चल रहा है स्टेज पे, ये कहने का सेंस होता है। तो हम कह रहे हैं कि सर हम डेरिवेटिव करते हुए जाएंगे, लेकिन अगर किसी कंडीशन के अंदर फाइनाइट, इन्फिनाइट या फिर माइनस इन्फिनाइट में से कोई भी वैल्यू आ जाए तो अब हम कंफर्म हो जाएंगे कि सर फाइनाइट आया तो इसका मतलब लिमिट एग्जिस्ट करती है, और प्लस इन्फिनाइट या माइनस इन्फिनाइट आया तो सर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, ये हमें समझ में आ जाता है। ठीक है दोस्त, तो अब मैं कुछ क्वेश्चंस के माध्यम से आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूं, एक एक सारा का सारा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझना है दोस्त। यहां देखेंगे सर अगर मैंने ये लिमिट इस पूरे फंक्शन में सब्सटीट्यूट किया तो आप कहोगे सर ये बन जाएगा थ्री इंटू जीरो का square zero minus two into zero zero plus seven हो जाएगा, divided by sir two into zero का जीरो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी वन आ जाएगा। तो आप कहोगे सर ये बन गया सेवन अपॉन में ट्वेंटी वन, यानी this is one by three हो जाएगा। अरे वाह, तो सर Indeterminate फॉर्म तो नहीं आ रहा है, यानी लिमिट कितनी हो गई one by three, finite value हो गई ना दोस्त, फाइनाइट वैल्यू हो गई, तो यही मेरा लिमिट हो गया। आगे चलो सर, यहां पांच डालकर देखते हैं भाई, फाइव का क्यूब कितना होता है सर, one twenty five minus one twenty five divided by five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव प्लस टेन करोगे तो बेटा देखो जीरो अपॉन जीरो आ गया। सर जीरो अपॉन जीरो आ गया, ये हमें लिमिट बोलने से मना कर रहा है कि लिमिट है या नहीं है, तो हमें क्या करना है, हम बेटा दो तरीकों से करके बताऊंगा, एक हो गया फैक्टराइजेशन, दूसरा हो गया L'Hospital's Rule. जो पसंद आए वो करते रहना, लेकिन दोनों सीखना है आपको, ठीक है। सर पहले फैक्टराइजेशन से करके बताओ, पहले फैक्टराइजेशन से अगर मैं x cube minus one twenty five को फैक्टराइज करूंगा तो ये बेटा x माइनस फाइव इंटू में x square plus five x plus twenty five में फैक्टर हो जाएगा।
Divided by x square minus seven x plus ten जो है ये x माइनस फाइव और x माइनस टू में फैक्टर हो जाएगा, और आपकी लिमिट अभी किस पे चल रही है सर, टेंडिंग टू फाइव। बेटा ये दोनों के दोनों कैंसिल कर दोगे तो अब वैल्यू सब्सटीट्यूट करके देखो तो सर 25 प्लस 25 प्लस 25 डिवाइडेड बाई x माइनस दो यानी तीन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा बेटा 75 डिवाइडेड बाई थ्री, तो आंसर कितना आ गया सर 25। कितना आ गया दोस्त 25, यानी ये मेरे इस फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, है ना। अब इसे बेटा L'Hospital से करके बताओ। L'Hospital से हम लोगों ने क्या कहा, L'Hospital में हमने कहा कि सर अगर Indeterminate फॉर्म आ रही है, अगर Indeterminate फॉर्म बन रही है तो हम लोग ऊपर वाले फंक्शन को डेरिवेटिव निकाल देंगे। सर इसका डेरिवेटिव हो जाएगा एक्स क्यूब का हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, फिर हम लोग नीचे वाले फंक्शन का डेरिवेटिव निकाल देंगे, इसका हो जाएगा two x minus seven, two x minus seven हो जाएगा। सर अब इस फंक्शन में x की वैल्यू फाइव डालकर देखें तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, थ्री जा कितना हो जाएगा दोस्त, आप कहोगे सर सेवेंटी फाइव हो जाएगा। यहां डालोगे फाइव टू जा टेन माइनस सेवन सर थ्री हो जाएगा। देखो आंसर कितना आ गया, थोड़ा तेज आ गया सर, मजा आया। ये तो सर अगले स्टेप में आंसर आ गया। ये था हमारा कमाल कि बेटा पहले मैंने आपको अलजेब्रिक मैनिपुलेशन से करवाया कि आप फैक्टराइजेशन की मदद से आपने लिमिट को निकाल कर देखा, फिर आपने कहा कि अरे हमारे पास एक बेटर तरीका है L'Hospital's मेथड, तो L'Hospital मेथड से भी आपने उसको करके देखा तो आपको मजा आया, तो आपका कॉन्सेप्ट भी स्ट्रांग हो गया। आपका जो एक टूल है बेटा, इसे मैं टूल कहूंगा, बहुत बेहतरीन टूल बोलूंगा, इंजीनियरिंग लेवल का टूल बोलूंगा कि L'Hospital's Rule इतना बढ़िया है कि ये बहुत तेजी से हमें आंसर दे देता है, लेकिन इसकी खामी है कि ये हर सवाल को सॉल्व नहीं कर पाता है बेटा। कुछ ऐसे सवाल भी हैं जहां पर L'Hospital उसको और बुरा बना देता है और गंदा बना देता है, जबकि एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन उसको और सिंप्लीफाइड बना देता है, है ना। चलो अगला सवाल बताओ सर। अगला सवाल, अगले सवाल में बेटा आप लोग देखोगे कि सर अगर मैं थ्री डालता हूं तो थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, सर थ्री माइनस टू हम वन हो जाएगा, और फोर माइनस थ्री वन हो जाएगा, सर वन माइनस वन कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, सर जीरो अपॉन जीरो फॉर्म बन रहा है, तो जीरो अपॉन जीरो फॉर्म तो हम लोग नहीं लगा सकते हैं। तो पहले सर इसमें अंडर रूट दिखाई दे रहा है, तो मैं इसमें क्या करूंगा दोस्त, मैं इसमें रेशनलाइजेशन वाला अलजेब्राइक मैनिपुलेशन यूज करूंगा। तो आप कहोगे कि सर x माइनस थ्री तो पहले से था, under root x minus two minus under root four minus x का मैं रेशनलाइजेशन कर दूंगा तो under root x minus two plus under root four minus x divided by under root x minus two plus under root four minus x हो जाएगा, है ना दोस्त। मैं इसके ऊपर लिमिट लगा दूं, लिमिट एक्सटेंडिंग टू थ्री, ठीक है सर लगा देते हैं। बेटा ऊपर ऊपर हमारा प्रोडक्ट कितना आ जाएगा सर, ऊपर ऊपर हमारा प्रोडक्ट आ जाएगा x minus three multiply X minus three multiply under the root x minus two plus under the root four minus x. Okay sir, नीचे कितना प्रोडक्ट आ जाएगा बेटा, x minus two minus four minus x, तो मिलाकर आपके पास आंसर आ जाएगा टू एक्स माइनस के सिक्स। कितना आ जाएगा दोस्त, टू एक्स माइनस के सिक्स आ जाएगा। अब जरा ध्यान से देखिए कि सर मैं जानता हूं x माइनस थ्री को टू एक्स माइनस सिक्स से कैंसिल आउट करेंगे तो सिर्फ दो बचेगा। कॉमन ले लो यार, है ना, कॉमन ले लो, कैंसिल हो जाएगा। थ्री अब डालकर देखो, थ्री डालोगे तो बेटा यहां पर आंसर आ जाएगा आपका one plus one divided by two, यानी सर टू बाई टू हमारा आंसर कितना होना चाहिए सर, वन होना चाहिए। इसका आंसर कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। ये एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन से हुआ। लेकिन सर हमें एक बार बताइए कि ये L'Hospital से हो सकता है कि नहीं हो सकता है? भाई करके देखना पड़ेगा, थोड़ा सा करके देखना पड़ेगा। अब इसमें चेन रूल का एप्लीकेशन आप लोगों को दिखते हुए मिलेगा बेटा, तो हम लोग चलो चेन रूल को भी अप्लाई कर देते हैं। बहुत सारे बच्चों को चेन रूल नहीं आएगा तो बहुत दिक्कत भी होगी, लेकिन वो अभी इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो x माइनस थ्री का डेरिवेटिव सर वन हो जाएगा, इसका डेरिवेटिव निकालेंगे तो ये वन अपॉन में twice of under root x minus two हो जाएगा। फिर हमारे पास वन अपॉन में twice of under root four minus x का डेरिवेटिव, बेटा फोर माइनस एक्स का डेरिवेटिव चेन रूल से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये हम लोग रख देंगे। तो this is application of chain rule बच्चे। अब थ्री रखकर देखिए सर, ऊपर थ्री नहीं रखना है तो वन ही है, नीचे थ्री रखोगे तो बेटा थ्री माइनस टू हो जाएगा one, one into one by two हो जाएगा बेटा वन बाई टू, प्लस यहां से भी वन बाई टू आ जाएगा और आपका आंसर यहां से आ जाएगा वन, जो कि आप देख पा रहे हैं कि सर L'Hospital ने भी इस क्वेश्चन को बड़े ही प्यार से खत्म कर दिया। बस हमें क्या चाहिए था सर, चेन रूल की जरूरत थी। अब मैं जानता हूं बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर हमें चेन रूल नहीं आता, अगली क्लास में चेन रूल कर लेंगे। दिक्कत क्या बात की लेनी है भाई, दिक्कत नहीं, जब मैं हूं तो दिक्कत किस बात की है। तो हमने कहा सर अभी आप L'Hospitals को एक काम कीजिए, थोड़ी देर के लिए पॉज पे लगा दीजिए और आप कहिए कि सर मेरे को जैसे ही चेन रूल आ जाएगा मैं L'Hospitals को और अच्छे से प्रैक्टिस कर लूंगा। बस इतनी सी तो देरी है, एक क्लास बस, ये क्लास के बाद ही मैं आपको चेन रूल बताऊंगा। कैलकुलस तो एंट्री हो चुकी है, नहीं चले चलो भाई आगे चलते हैं। सर यहां देखते हैं, यहां बेटा इन्फिनाइट वाली Limits को अगर आप ध्यान दो तो आप कहोगे कि सर अगर मैंने x की वैल्यू इंफिनिटी रखी तो ये पूरी की पूरी जो पॉलिनोमियल ये इंफिनिटी दे देगा, ये भी क्या दे देगा सर, ये इंफिनिटी दे देगा। तो इसमें हम लोग एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन लगाते हैं। एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन कैसे लगाते हैं कि सर मैक्सिमम पावर कितनी है, एक्स क्यूब, तो पूरे पॉलिनोमियल को आप लोग क्या करो बेटा, एक्स क्यूब से डिवाइड कर दो।
है ना। एक्स क्यूब से डिवाइड कर दोगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, इसे भी एक्स क्यूब से डिवाइड, इसे भी, सबको एक्स क्यूब से डिवाइड कर दो। सबसे ज्यादा पावर से आप डिवाइड कर दोगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, आप कहोगे सर जैसे ही मैं इसे एक्स क्यूब से डिवाइड करूंगा या एक्स क्यूब कॉमन ले लूंगा, आप कुछ भी कह सकते हो इसे सीधे भाषा में, एक्स क्यूब कॉमन अगर आप ले लेते हो तो आप कहोगे कि ये बन जाएगा सर थ्री, ये बन जाएगा माइनस के फोर अपॉन में एक्स, ये बन जाएगा सिक्स अपॉन में एक्स स्क्वायर, ये बन जाएगा माइनस वन अपॉन में एक्स का क्यूब। इसके डिनोमिनेटर में क्या आ रहा होगा सर, टू आ जाएगा, प्लस वन अपॉन में एक्स माइनस फाइव अपॉन में एक्स का स्क्वायर प्लस सेवन अपॉन में एक्स का क्यूब, ये आ जाएगा। ठीक है, अब इंफिनिटी डालकर देखेंगे तो आपको मालूम होना चाहिए एक बात कि सर वन अपॉन इंफिनिटी जो होता है वो जीरो होता है, वन अपॉन इंफिनिटी जीरो होता है। तो वन अपॉन इंफिनिटी अगर जीरो होता है मेरे दोस्त, तो आप कहोगे कि सर ये तो थ्री है ही, ये माइनस जीरो हो जाएगा, ये प्लस जीरो हो जाएगा, ये माइनस जीरो हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये प्लस जीरो, ये माइनस जीरो, ये प्लस जीरो हो जाएगा। सर आंसर आ जाएगा थ्री अपॉन में टू। कितना आ जाएगा दोस्त, आंसर आ जाएगा थ्री अपॉन में टू। क्या हम इसे L'Hospital से कर सकते थे? बिल्कुल कर सकते थे बेटा, भरोसा रखें, बस आपको थोड़ा ज्यादा करना था इस क्वेश्चन में। जैसे मैं यहां से अगर सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करता हूं तो आप कहोगे sir limit x tending to infinity है, इसका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालिए तो ये बन जाएगा nine x square minus eight x plus six बन जाएगा, डिवाइडेड बाई आप लोगों के पास कितना आ जाएगा six x square plus two x minus five आ जाएगा। सर अभी भी इंफिनिटी बाई इंफिनिटी आ रहा है, एक बार और डिफ्रेंशिएट कर लो। चलो sir limit x tending to infinity रखेंगे, फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो नाइन एक्स स्क्वायर का एटीन एक्स माइनस के एट हो जाएगा, डिवाइडेड बाई ये ट्वेल्व एक्स प्लस के टू हो जाएगा। सर अभी भी इंफिनिटी बाई इंफिनिटी आ रहा है, एक बार और डिफ्रेंशिएट कर लो तो हमारे पास लिमिट एक्सटेंडिंग टू इंफिनिटी क्या आ जाएगा बेटा, इधर आ जाएगा 18, इधर आ जाएगा 12, 18 और 12 पे लिमिट लगाओगे तो बेटा 6 के टेबल में थ्री बाई टू बचेगा। देखो फिर से लिमिट थ्री बाई टू आ गई, लेकिन ये भी लंबा है सर, ये भी लंबा है। अब मैं आपको इससे बेहतर चीज बताऊंगा दोस्त, बेहतर चीज, ठीक है। मैं आप सभी से पहले ये रिक्वेस्ट करूंगा, सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी बच्चे एक बार इसमें एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन और L'Hospital's दोनों को लगाकर बचे हुए दो क्वेश्चन सॉल्व करें, और फिर उसके बाद जब हो जाए तब सर की ट्रिक को पॉकेट में रख लेना बेटा, सर की ट्रिक को पॉकेट में रख लेना। अरे वाह, अब सर ट्रिक देंगे, अब आएगा ना मजा, है जी, अब आएगा मजा कि सर जी ट्रिक देने वाले हैं। ट्रिक क्या देने वाले हैं जरा ध्यान से देख लीजिए दोस्त, ये आपके काम आ सकता है। अगर सवाल आया तो विद इन टू सेकेंड्स आप लोग आंसर कर सकते हैं। एक क्यों बोला, क्योंकि बेटा कुछ बच्चे और स्लो होते हैं, ठीक है, हमने कहा कि sir limit extending to infinity है, अगर यहां पर एक्स क्यूब और एक्स क्यूब दोनों पावर सेम है, दोनों पावर सेम है, तो बेटा सबसे बड़े वाले पावर्स का जो रेशियो है वो मेरा आंसर ले लो, कॉफिशिएंट्स का रेशियो आंसर ले लो थ्री बाई टू। सर यहां पर सबसे बड़ी पावर हमारे पास एक्स क्यूब है, तो इसका कॉफिशिएंट कितना है सर, नीचे से तो वन है, ऊपर सर एक्स क्यूब है ही नहीं, तो एक्स क्यूब का कॉफिशिएंट कितना है बेटा, जीरो है, यहां एक्स क्यूब है ही नहीं, तो यहां कॉफिशिएंट कितना ले लो सर, जीरो अपॉन में वन ले लो, तो आंसर कितना आ जाएगा बेटा, जीरो आ जाएगा। यहां पर सर बड़ी पावर कौन है, एक्स क्यूब है, इसका कॉफिशिएंट कितना है सर, पांच है। सर नीचे एक्स क्यूब है ही नहीं, तो उसका कॉफिशिएंट जीरो हो जाएगा, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा बेटा, इंफिनिटी हो जाएगा। So in this way you are going to find the infinite limits. सीधा सीधा तरीका है कि भाई हमारे पास जो भी मैक्सिमम पावर अवेलेबल है इंफिनिटी बाय इंफिनिटी वाले फॉर्म के अंदर, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले उस पॉलिनोमियल के हाईएस्ट डिग्री वेरिएबल को देखेंगे और उसके कॉफिशिएंट्स का रेशियो हमारा आंसर हो जाएगा। ये हमारा शॉर्ट ट्रिक है, हम लोग डायरेक्ट जंप लगा सकते हैं। ये शॉर्ट ट्रिक कब आपको समझ में आएगा, जब आप ये सारे सवालों को प्रॉपर तरीके से बिल्कुल एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन और L'Hospital's लगा लगा कर सॉल्व करेंगे, तब आपका बेस तैयार हो जाएगा। और जब बेस तैयार हो जाएगा तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि why we are taking the ratios of these numbers और क्यों हमारा आंसर ऐसा आ रहा है। समझाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, एकदम कूल नेचर, और फिर वो अपना कॉन्सेप्ट होगा। हाँ जी, बढ़िया सर, बिल्कुल बढ़िया। आगे चलते हैं दोस्त, यहां पर देखो लिमिट थ्योरम से रिलेटेड क्वेश्चन कैसे बनते हैं। जरूरी नहीं कि आप लिमिट थ्योरम लगाएं, लेकिन अगर आपको लग रहा है तो आप जरूर लगाएं। यहां पर ध्यान से देखेंगे दोस्त, मैं इस क्वेश्चन को किससे सॉल्व करना चाहूंगा, मैं इसे L'Hospital से सॉल्व करना चाहूंगा। कैसे बेटा, L'Hospital हमें ज्यादा आसानी से आंसर देगा। ये लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो है, अगर मैं इसमें जीरो जीरो डालता हूं तो सर ये वन माइनस वन, ऊपर बेटा जीरो माइनस जीरो तो जीरो अपॉन में जीरो बन रहा है, तो सर कुछ करिए, जीरो अपॉन जीरो बन रहा है तो बेटा मैं ऊपर L'Hospital लगाऊंगा तो इसका डेरिवेटिव हो जाएगा थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री हो जाएगा, और टू की पावर एक्स का डेरिवेटिव टू की पावर एक्स लॉग थ्री हो जाए, लॉग टू हो जाएगा, डिवाइडेड बाई इसका डेरिवेटिव हो जाएगा टू एक्स माइनस वन। अब जीरो डालकर देखें सर, डालकर देखो, जैसे ही जीरो डालोगे तो आप कहोगे सर थ्री की पावर जीरो वन होता है तो यहाँ पे लॉग थ्री बचेगा, टू की पावर जीरो वन होता है तो यहाँ पर लॉग टू बचेगा, नीचे अगर two into zero minus one करोगे तो सर माइनस वन बचेगा, यानी ये बन जाएगा sir log two minus log three बन जाएगा, जिसे मैं फर्दर क्या लिख सकता हूं, फर्दर मैं लिख सकता हूं कि सर ये लॉग टू अपॉन में थ्री के बराबर हो जाता है। किसके बराबर हो जाता है, लॉग टू अपॉन थ्री के बराबर हो जाता है। And this is the final answer.
सर इस क्वेश्चन में मैं L'Hopital लगा सकता हूं? बिल्कुल लगा सकते हो दोस्त, बिल्कुल लगा सकते हो, L'Hopital लगा सकते हो। L'Hopital अगर आप लगाओगे तो आप कहोगे सर अभी मेरे पास लिमिट एक्सटेंडिंग टू कितना है सर, एट है। यहां L'Hopital लगाया है तो ये बन जाएगा थ्री एक्स का स्क्वायर और नीचे कितना आ जाएगा बेटा, टू एक्स आ जाएगा। सर एक एक्स से एक एक्स को कैंसिल आउट कर दोगे तो एट थ्री जा twenty four divided by two, तो मेरा आंसर कितना आ जाएगा दोस्त, ओहो मेरा आंसर कितना आ जाएगा सर, ट्वेल्व आ जाएगा। कितना आ जाएगा, ट्वेल्व हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। एंड बड़े ही आराम से हम इसका आंसर कर सकते हैं। इस पे सर लगा सकते हैं, हाँ बेटा इस पे भी लगा सकते हो, लेकिन मैं आप लोगों को इस पे कुछ समझाना चाहता हूं कि बेटा देखो यहां पर लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो चल रहा है, यहां पर हमारे पास साइन टू एक्स है और इसके अपॉन में थ्री एक्स है, तो मैं x को तो यहां रहने देता हूं, इसके थ्री को मैं कांस्टेंट को लिमिट से बाहर कर देता हूं और बोलता हूं कि सर इसे लिमिट थ्योरम बनाना है तो टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर देते हैं। तो मेरा final answer will be one upon three तो रहेगा। इसका आंसर कितना हो जाएगा बेटा, इसका आंसर हो जाएगा वन और ये मल्टीप्लाई में टू, यानी final answer is two upon में थ्री। आप इस तरीके से इसका आंसर निकाल सकते हैं। क्या ये सभी बच्चा लोगों को क्लियर हुआ? ठीक है, ये प्रैक्टिस, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छे से समझ में आएगा। तो आप एनसीईआरटी और कुछ और सवाल आप इसके लिए प्रैक्टिस के लिए, एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए आप जरूर लगा सकते हैं, फायदे में रहोगे बेटा, फायदे में, बहुत ज्यादा फायदे में रहोगे। तो ये सारा अच्छे से प्रैक्टिस चाहिए दोस्त, बिल्कुल चाहिए। अगर आप लिमिट Continuity में मास्टरी करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपका लिमिट बहुत अच्छे से मजबूत होना चाहिए। तो ये तो हो गए सर हमारे वो वाले के वो, जिसमें हमारे पहले चार Indeterminate Form आ रहे थे। अब हमें इन चार Indeterminate Forms के ऊपर हमें क्वेश्चन बताइए जिसमें जीरो की पावर जीरो, इन्फिनिटी की पावर जीरो या वन की पावर इन्फिनिटी हो। तो बेटा यहां पर हर चीज ध्यान रखना, यहां पर कोई वन नहीं है, ये जो लिमिट है वो टेंडिंग टू वन हो रही है, यानी वो वन के बराबर नहीं है, वन से थोड़ी सी छोटी या वन से थोड़ी सी बड़ी है। क्या है, वन से थोड़ी सी छोटी या वन से थोड़ी सी बड़ी है, उस कंडीशन में ये Indeterminate Forms बन रहे हैं। तो इनके लिए ट्रिक क्या है बेटा, मैं ट्रिक आप लोगों को बता देता हूं दोस्त। देखो ट्रिक आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। आपको ये करना है कि जब आपके पास जीरो की पावर जीरो या इन्फिनिटी की पावर जीरो आ रही हो तो आप ये वाला ट्रिक इस्तेमाल करोगे कि लॉगरिथम लिमिट, यानी जो भी लिमिट की वैल्यू होगी वो उसका लॉगरिथम जो होगा वो इसके बराबर होगा, और यहां वाले केस में लॉगरिथम जो लिमिट का लॉगरिथम होगा वो हमारा किसके बराबर होगा सर, वो limit g x into f x minus one के बराबर होगा। यहाँ पे g x into log f x के बराबर होगा, यहाँ पर g x into f x minus one के बराबर होगा। आप याद कैसे रख सकते हैं कि सर अगर वन की पावर इंफिनिटी है तो यहाँ पे एफ एक्स माइनस वन ले लेना है, ठीक है, एफ एक्स माइनस वन ले लेना है।
अब यहाँ पर एग्जाम्पल आपके सामने है, जैसे आप यहाँ पर जीरो रखोगे तो बेटा ये जीरो की पावर जीरो बन जाएगा। सर ये वाली Indeterminate फॉर्म बन रही है, बन रही है सर। तो इसमें मैं क्या करूंगा, मैंने कहा मान लिया इसका लिमिट कितना है सर, एल है। Let us suppose कि इसकी लिमिट कितनी है, एल है, तो आप कहोगे सर लॉगरिथम एल जो होगा वो हमारे पास बराबर हो जाएगा लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो, है ना, limit extending to zero g x. G x कौन है बेटा, ऊपर वाला फंक्शन। जी एक्स कौन है दोस्त, ऊपर वाला फंक्शन, और एफ एक्स कौन है, नीचे वाला फंक्शन। ये याद रखेंगे, ये एफ एक्स की पावर जी एक्स होता है। कौन सा, इसमें हमारे पास एफ एक्स की पावर जी एक्स है बेटा। यहां पर मैं लिख देता हूं कि फंक्शन कैसा है हमारा, एफ एक्स की पावर में जी एक्स होता है, तब ये फॉर्म्स बन रही होती है। तो ऊपर वाला फंक्शन जो पावर वाला फंक्शन है वो जी एक्स होगा। तो इस कंडीशन में आप कहोगे कि sir g x multiply log x हो जाएगा सर, कितना हो जाएगा दोस्त, g x multiply log x हो जाएगा, है ना, ऐसा कुछ आप लोगों के पास आ जाएगा, एक्स लॉग एक्स आ जाएगा। तो सर इस कंडीशन के अंदर हम लोग क्या करें बेटा, देखो हमारे पास बन तो कुछ खास रहा नहीं है, है ना, कुछ खास बन तो नहीं रहा है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि सर क्या हम इसमें वो लगा दें, Indeterminate फॉर्म के लिए हम लोग L'Hospital's लगा दें, क्योंकि यहां पर जीरो इंटू इन्फिनिटी वाली चीज बन रही है। लॉग जीरो क्या होता है बेटा, माइनस इन्फिनिटी होता है ना। तो सर ये जीरो इंटू इन्फिनिटी वाली फॉर्म बन गई। अगर मैं इसमें L'Hospital's लगाता हूं तो यहां पर बेटा प्रोडक्ट रूल का एप्लीकेशन होना शुरू हो रहा है। सर प्रोडक्ट रूल अगर लगाएंगे तो जरा ध्यान से देखिए, आप कहोगे सर प्रोडक्ट रूल के हिसाब से हमारे पास यहां पर आ जाएगा logarithm x, first function as it is रहेगा तो ये लॉगरिथम एक्स हो जाएगा। तो ये तो गड़बड़ कर देगा भाई, ये हमारे पास गड़बड़ कर देगा, तो ऐसा हमें नहीं करना है, है ना, ऐसा हमें नहीं करना है। तो इसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं भाई, तो हम लोग इसमें अगर L'Hospital लगाना चाहते हैं तो ये देखो प्रोडक्ट में आ रहा है ना, तो इसलिए नहीं लग पाएगा। हम क्या करते हैं, हम इसमें लॉगरिथम एक्स के अपॉन में बेटा वन अपॉन एक्स लिख देते हैं। थोड़ा दिमाग लगाते हैं। सर लॉग एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा वन अपॉन में एक्स, और हमारे पास लॉगरिथम का डेरिवेटिव हो जाएगा वन अपॉन में एक्स, और वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा माइनस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इस पर हम लोगों को लिमिट लगाना है एक्स टेंडिंग टू जीरो। तब आप मुझसे कहेंगे कि सर ये एक एक्स और एक एक्स कैंसिल आउट कर दो तो एक्स हमारा ऊपर पहुंच जाएगा, तब मैं इसमें माइनस एक्स बोल पाऊंगा, और जीरो अगर डाल दूंगा तो हमारा रिजल्टिंग फॉर्म में लॉगरिथम एल जो होगा वो हमारे पास माइनस जीरो यानी जीरो के बराबर आ जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्त, जीरो के बराबर आ जाएगा। और आप कहेंगे सर लॉगरिथम का जो लिमिट है वो लिमिट की वैल्यू सर ई की पावर जीरो यानी वन के बराबर आ जाएगी। किसके? वन के बराबर आ जाएगी। मैं फिर से आपको बता रहा हूं, क्योंकि सर ये मल्टीप्लाई में थे तो इसमें L'Hospital क्या होता है, एफ एक्स अपॉन में जी एक्स के फॉर्मेट में होता है। तो हमने क्या किया, हमने उस फंक्शन को डिनोमिनेटर में ले गए और डिनोमिनेटर में ले जाने के बाद हमने वन अपॉन एक्स को डेरिवेटिव किया और ऊपर हमने लॉगरिथम एक्स को डेरिवेटिव किया और उससे हमारे पास एक रिजल्ट आया जो कैंसिल आउट हो गया और कैंसिल आउट होने के बाद हमारे पास लिमिट एग्जिस्ट कर गई और वो लॉगरिथम एल जो है वो हमारे पास जीरो के बराबर आ गया, तो एल की value e raise to power zero हो गया। अब यहां पर देखते हैं सर यहां क्या आ रहा है। यहां जब आप जीरो डालोगे तो बेटा ये वन बन जाएगा और ये हम बन जाएगा इन्फिनिटी, यानी ये बन गया वन की पावर इन्फिनिटी। सर ये भी Indeterminate Form है तो इसमें क्या करें, हम कहते हैं सर ये वन की पावर इंफिनिटी ना लेकर अगर हम लोग इसे एल मान लेते हैं तो अब हमारे पास लॉगरिथम एल किसके बराबर हो जाएगा, लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो। ठीक है, यहां क्या बेटा जी एक्स, जी एक्स यानी सर ऊपर वाला फंक्शन मल्टीप्लाई बेटा f x minus one, f x बेटा नीचे वाला फंक्शन, इसमें से माइनस वन कर देंगे तो वन और वन कट गया। तो अब आपके पास क्या आया सर, अब आपके पास आया दोस्त लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो, जो कि वन अपॉन में एक्स मल्टीप्लाई एक्स हो गया, तो एक्स से एक्स कैंसिल, यानी आंसर आ गया वन, यानी लॉगरिथम एल किसके बराबर हो गया वन, तो एल की वैल्यू हो गई ई की पावर वन, यानी लिमिट हो गया हमारे पास ई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, इसका आंसर हो जाएगा ई। इसका आंसर कितना हो जाएगा बेटा, इसका आंसर हो जाएगा वन, है ना। बात सभी को समझ में आ गई कि देखने में लग रहा है कि सर जीरो की पावर जीरो तो जीरो होना चाहिए, लेकिन उसका आंसर वन आ रहा है, है ना। यहां देखकर लग रहा होगा कि सर वन की पावर इंफिनिटी वन आना चाहिए, लेकिन उसका आंसर ई आ रहा है। तो जो भी झोल चल रहा है बेटा वो लॉगरिथम करवा रहा है और यहाँ पे लिमिट आपको लगता है कि आप एक्चुअली में वन डाल रहे हैं या फिर जीरो डाल रहे हैं, लेकिन नहीं, आप वन की जगह पे बहुत ही छोटा number that is zero point nine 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 जैसा कोई बहुत छोटा नंबर, आप उससे जरा सा छोटा नंबर डाल रहे हैं, जिसकी वजह से वैल्यू अचानक से वेरी करना शुरू कर जाती है जब आप इसे बहुत इन्फिनाइट पावर्स तक अप्रोच कर रहे होते हैं। तो ये था हमारा Limits वाला पार्ट, जिसके अंदर हम लोगों ने बेसिक Limits को भी समझ लिया, हम लोगों ने स्टैंडर्ड जो हायर लेवल के जो Limits होते हैं, स्पेशल Limits जो होते हैं, वो भी हम लोगों ने कर लिए हैं। अब इसी का इस्तेमाल हम लोग करेंगे बेटा Continuity के लिए। सो Continuity के अंदर क्या Introduction होता है बच्चे, Continuity के अंदर होता है कि सर जब तक हमारे पास लिमिट के एलएचएल और आरएचएल बराबर थे तब तक लिमिट एग्जिस्ट करती थी, लेकिन अब ये कहता है कि सर अगर एलएचएल, आरएचएल और फंक्शन की तीनों की वैल्यू बराबर होगी तो हम लोग बोलेंगे कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। कैसे है सर कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है? इसको डायग्रामेटिकली समझना मेरे दोस्त, डायग्रामेटिकली समझना कि सर मान लेते हैं ये कोई पॉइंट है हमारे पास सी, तो सी का लेफ्ट पॉइंट क्या है सर ये, सी का राइट पॉइंट क्या है ये, तो सी के लेफ्ट पॉइंट में सर फंक्शन कितना है, सर आप कहोगे यही फंक्शन यहां पर डिफाइन हो रहा है। सी के राइट में फंक्शन कितना है सर, सी के फंक्शन में राइट में भी इतना ही फंक्शन हमारे पास बन रहा है। थोड़ा सा इसे और अच्छे से बनाते हैं वरना आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे, है।
चलो इसको हम लोग ऐसे देख सकते हैं, कैसे सर? कि ये फंक्शन जो है सर, जब हम लोगों ने लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच किया तो यहां से हमारे पास लेफ्ट हैंड लिमिट आ रहा था, तब हमारे पास फंक्शन की वैल्यू सर यहां जाते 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 कहां मिली सर? लेफ्ट में वैल्यू हमें कहां मिली? लेफ्ट में वैल्यू हमें यहां पर मिली सर। ये तो कुछ गलत है भाई, लेफ्ट में वैल्यू कहां मिली सर? लेफ्ट में हमें वैल्यू यहां पर मिली, ठीक है सर। जब राइट से फंक्शन गए तो राइट से फंक्शन सर यहां जाते जाते राइट में भी फंक्शन यहां मिली, यानी लेफ्ट हैंड लिमिट भी यहीं पर आया, राइट हैंड लिमिट भी यहीं पर आया। और आप बोलोगे सर फंक्शन की वैल्यू कहां पर डिफाइन है? आप बोलोगे सर फंक्शन की वैल्यू यानी एफसी भी यहीं पर डिफाइंड है। तो यही पॉइंट जो है एफसी भी है, एलएचएल भी है, आरएचएल भी है। तो this is a continuous function. क्यों कॉन्टिन्यूअस कहा जा रहा है बेटा? कॉन्टिन्यूअस इसलिए कहा जा रहा है कि आप इस ग्राफ को बिना पेन उठाए बना सकते हो। मैंने बिना पेन उठाए बनाया ना, देखो बेटा, बिना पेन उठाए आप इस ग्राफ को बना सकते हो। अब ये यहां पर क्या कह रहा है, इस कंडीशन में आप कहोगे कि सर जब मैंने x की वैल्यू c रखी होगी तब फंक्शन की वैल्यू यहां पर डिफाइन हो रही है, है ना। लेकिन जब फंक्शन बेटा लेफ्ट हैंड से अप्रोच कर रहा होगा तो लेफ्ट हैंड लिमिट कहां है सर? लेफ्ट हैंड लिमिट हमारे पास यहां पर है, ये लेफ्ट हैंड लिमिट है सर। जब राइट हैंड से अप्रोच कर रहा होगा दोस्त तब भी सर यहां पर है। तो हमें इस कंडीशन में क्या देखने को मिलता है सर? इस वाले कंडीशन में एलएचएल और आरएचएल तो बराबर है, यानी इसकी लिमिट तो एग्जिस्ट कर रही है सर, लेकिन ये एफसी के बराबर नहीं है। एफसी हमें यहां पर मिल रहा है दोस्त, यहां पर मिल रहा है एफसी हमें, है ना। लिमिट तो सर यहां पर एग्जिस्ट कर रही है लेकिन फंक्शन यहां पर डिफाइन हो रहा है, तो ये वाली कंडीशन हो रही है। तो हम बोलेंगे कि सर ये वाला जो फंक्शन है ये नॉट कॉन्टिन्यूअस है। क्यों? क्योंकि बेटा जब मैं इसका ग्राफ ड्रॉ करूंगा तो मैं पहले यहां से यहां से यहां तक ड्रॉ करूंगा ना, यहां से यहां तक ड्रॉ करूंगा, फिर मैं यहां से पेन उठाऊंगा क्योंकि यहां पर गोला बनाना होगा, ओपन डॉट, फिर उसके बाद मैं वापस पेन ऐसे बनाऊंगा। तो जरा ध्यान से देखिएगा बेटा, हमने कहा सर पहले मैंने पेन उठाया, अब वैल्यू को मैंने यहां डिफाइन करा और फिर उसके बाद पेन यहां पर लाया, तो पेन मेरे को उठाना पड़ा। So this is a discontinuous function. और ये मैथमेटिकली कैसे समझ में आता है सर? मैथमेटिकली ऐसे समझ में आता है कि इसका एलएचएल आरएचएल तो बराबर है लेकिन ये फंक्शन एट द पॉइंट बराबर नहीं है। ठीक है भाई, ये बात भी समझ में आ गई। इस कंडीशन में देखें दोस्त, इस कंडीशन में सर हम लोगों ने अगर c की वैल्यू यहां पर ली है तो फंक्शन का लेफ्ट हैंड लिमिट और सर फंक्शन की वैल्यू कहां पर डिफाइन हो रही है, यहां पर, यानी इस वक्त मेरा एलएचएल जो है वो मेरा एफसी के बराबर है, लेकिन सर मेरा आरएचएल कहां डिफाइन हो रहा है? सर मेरा आरएचएल देखो यहां डिफाइन हो रहा है, दिस इज द आरएचएल, ये हमारे आरएचएल की वैल्यू है। तो क्लियरली सर इसमें एलएचएल जो है वो हमारे एफसी के बराबर है लेकिन ये राइट हैंड लिमिट के बराबर नहीं है। तो हम लोग कहेंगे सर इसकी लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं करती है क्योंकि इसका एलएचएल आरएचएल बराबर नहीं है, तो लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं करती है, और लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है तो बेटा कॉन्टिन्यूस तो हो ही नहीं सकता। कोई खाई आ गई ना दोस्त, एक खाई आ गई, लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है तो खाई आ गई। जो बंदा यहां पर खड़ा होगा उसको यहां से यहां पे जंप लगाना पड़ेगा ना वापस आने के लिए, जंप लगाना पड़ेगा, एक खाई आ गई ग्राफ के अंदर, तो ये कॉन्टिन्यूस भी नहीं है सर, लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं करता है, हैं? चलो भाई बात समझ में आ गई, आगे चलो। इधर देखना, इधर देखना बेटा, इधर क्या रहा है सर, लेफ्ट में जो फंक्शन है ऐसे करके जब हम लेफ्ट से जा रहे थे तो लेफ्ट का फंक्शन सर यहां पर डिफाइन हो रहा है। जब हम लोग राइट से आ रहे थे दोस्त, राइट से आ रहे थे तब भी फंक्शन यहाँ डिफाइन हो रहा है, लेकिन एट सी पर कहाँ है सर, एट सी पर तो फंक्शन नॉट डिफाइंड है, कहीं पर भी डिफाइन नहीं है। तो हम कहेंगे कि सर इस कंडीशन में एल एच एल और आर एच एल तो है और वो बराबर भी है, लिमिट एग्जिस्ट करती है, बट एफ सी जो है वो सर नॉट डिफाइंड है। नॉट डिफाइंड है इसका मतलब सर यहां पर एक ऐसी खाई होगी जिसको बंदा कूद कर पार कर सकता है, लेकिन वो कॉन्टिन्यूस जमीन नहीं होगी, वहां पर एक खाई है। क्या है दोस्त, वहां पर एक खाई है तो उसे कूद कर पार कर किया जा सकता है, वो इतनी पतली खाई होगी, लेकिन एग्जैक्टली वो जमीन जुड़ी हुई नहीं है, वो ग्राफ जुड़ा हुआ नहीं है, है ना। चलो आगे देखो, आगे देखो, यहां पर आप कहोगे कि सर लेफ्ट से फंक्शन ऐसे गए, ऐसे गए, ऐसे गए, तो हमारे पास कहां पर सर वैल्यू डिफाइन हुई? आप कहोगे सर वैल्यू हमारी इंफिनिटी पर डिफाइन हुई। कहां पर सर? इंफिनिटी पर डिफाइन हुई। तो राइट से जब आप अप्रोच करोगे मेरे दोस्त, यहां से राइट से जब अप्रोच करोगे तब भी सर वैल्यू कहां पर डिफाइन हुई? इंफिनिटी पर। सर सी पर कहां डिफाइन हुई? सर इंफिनिटी पर। हम कहेंगे सर एल एच एल और आर एच एल ये दोनों बराबर हैं, लेकिन दोनों की वैल्यू इंफिनिटी है, और इंफिनिटी का मतलब क्या होता है sir? Limit does not exist. Infinity आ गया तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, यानी इन्फिनाइट है सर, फाइनाइट वैल्यू नहीं है। और सर एफ सी की वैल्यू तो वैसे भी डिफाइन नहीं हो रही है, नॉट डिफाइंड आ रहा है, इन्फिनाइट आ रहा है, तो ये भी नॉट कॉन्टिन्यूस फंक्शन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोगों को बहुत सीधे तरीके से समझना है कि सर फंक्शन जो है वो कहीं पर भी ब्रेकेज नहीं होना चाहिए, कहीं पर भी फंक्शन टूटना नहीं चाहिए, ऐसे फंक्शन को हम लोग कॉन्टिन्यूअस फंक्शन बोलेंगे। और जो रिजल्ट हमें ध्यान रखना है वो रिजल्ट क्या ध्यान रखना है दोस्त, वो रिजल्ट हमें ध्यान रखना है कि L H L, R H L और फंक्शन की वैल्यू तीनों बराबर होगी, तभी आप कॉन्टिन्यूअस फंक्शन यहां पर बोलोगे। है भाई, चलो भाई बात समझ में आ जाती है। इसके ऊपर कुछ बेसिक फंडामेंटल थ्योरम्स आप लोग याद कर लो। क्या कि सर अगर एफ एक्स और जी एक्स दोनों कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है किसी पॉइंट पर, तो उन दोनों का एडिशन, उन दोनों का डिफरेंस, उन दोनों का प्रोडक्ट और उन दोनों का क्वोशेंट जो है वो भी कॉन्टिन्यूअस होंगे at x equals to c उस पॉइंट पर, except when g c is equal to zero. सिर्फ नीचे वाला फंक्शन जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए। बहुत सीधी सी बात है, मैं इसको साधारण तौर पे आप लोगों को लिख के बता देता हूं दोस्त। आप ये कहोगे कि सर अगर मेरे पास एक फंक्शन साइन एक्स है और एक फंक्शन कॉस एक्स है, ठीक है, तो इनका प्लस ले लो, इनका माइनस ले लो, ठीक है, इनका बच्चे प्रोडक्ट ले लो, या फिर बच्चे इनका डिवीजन ले लो, साइन एक्स अपॉन में कॉस एक्स ले लो, तो आप कहोगे कि सर ये साइन एक्स और cos x at x equals to zero continuous function होते हैं। सर हमें नहीं मालूम। कैसे नहीं मालूम दोस्त? आपने साइन एक्स का ग्राफ पढ़ा है ना, कैसे होता है सर? साइन एक्स का ग्राफ ऐसे होता है, कॉन्टिन्यूस फंक्शन होता है, तो एट इक्वल्स टू जीरो पर भी ये कॉन्टिन्यूस होता है। एक ही बार पेन ऐसे करके चलाते हुए आप लोग बना सकते हो ना दोस्त, ऐसे करके बना सकते हो साइन एक्स का ग्राफ। तो sir at x equals to zero पर ये कॉन्टिन्यूस होता है। कॉस एक्स का ग्राफ कैसे होता है सर? कॉस एक्स का graph at x equals to zero ऐसे करके बनता है। तो sir at x equals to zero पर ये कॉन्टिन्यूस होता है, हमें पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी इस ग्राफ को बनाने के लिए। तो मैं कहूंगा sir sine x plus cos x जो है ये क्या सा होगा? कॉन्टिन्यूस होगा। कहां पर? At x equals to zero पर। Sir sine x minus cos x भी क्या होगा? कॉन्टिन्यूस होगा at x equals to zero पर। Sine x product cos x भी क्या होगा सर? कॉन्टिन्यूस होगा एट एक्स इक्वल्स टू जीरो पर। लेकिन ये कैसा होगा बेटा? नॉट कॉन्टिन्यूस होगा। सर नॉट कॉन्टिन्यूस क्यों होगा? नॉट कॉन्टिन्यूस क्यों होगा सर? जीरो पर नहीं, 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 इसको मैं उल्टा करके देता हूं, इसको उल्टा करके देता हूं, तब आप कहोगे कि सर कॉट एक्स अपॉन में sine x, sorry cos x upon में साइन एक्स जो ले लेते हैं, यानी इनका रेसिप्रोकल फॉर्म में अगर ले लेते हैं तो कॉस एक्स अपॉन में साइन एक्स जो है ये फंक्शन जो होगा हमारा नॉट कॉन्टिन्यूस होगा। क्यों नॉट कॉन्टिन्यूस होगा बेटा? क्योंकि at x equals to zero पर साइन एक्स फंक्शन कैसा बिहेव करता है sir? Sine x function zero answer दे देगा। सर नीचे जीरो दे देगा तो लिमिट क्या हो जाएगी? नॉट डिफाइंड हो जाएगी, और लिमिट नॉट डिफाइंड हो गई तो सर कॉन्टिन्यूस फंक्शन तो नहीं कहला सकता। तो ये बेसिक सी बात हमसे बोली जा रही है कि सर साइन एक्स अपॉन में कॉस एक्स तो डिफाइन करता क्योंकि तब नीचे जीरो नहीं आ रहा था, लेकिन cos x upon sine x में नीचे जीरो आ जाता है, डिनोमिनेटर जीरो बन जाता है, तो इट बिकम्स नॉट डिफाइंड। कैसा बन जाता है? नॉट डिफाइंड बन जाता है। सो वी से कि नॉट कॉन्टिन्यूस, नॉट कॉन्टिन्यूस। अब कुछ चीजें आप लोगों को डायरेक्टली मालूम होनी चाहिए, लेकिन मैं साथ-साथ आपको बता दूंगा। सबसे पहली चीज, ये थ्योरम नंबर टू हमारे लिए इंपॉर्टेंट है दोस्त। ये क्या कहता है कि सर एक पॉलिनोमियल फंक्शन जो है is everywhere continuous. Polynomial function कैसे होते हैं बेटा? आपने क्लास नाइन में पॉलिनोमियल की डेफिनेशन पढ़ी होगी। जैसे कोई पॉलिनोमियल फंक्शन पी एक्स आपको लिखा गया है, यहां पर ए एन एक्स की power n plus a n minus one x की power n minus one, a n minus two x की power n minus two plus dot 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 a one x plus a naught, है ना, ए नॉट। यहां पर एन की वैल्यू क्या होनी चाहिए दोस्त? यहां एन की वैल्यू आपकी कंडीशन अप्लाई होती है कि इसके अंदर चाहे कुछ भी हो जाए एन आपका होल नंबर से ही डिवाइड बिलोंग करेगा। किससे बेटा? होल नंबर से बिलोंग करेगा। तभी ये क्या होता है दोस्त? तभी ये हमारा पॉलिनोमियल फंक्शन बनता है। This is the polynomial function है। पॉलिनोमियल फंक्शन क्या होता है सर? एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें x की सभी पावर्स कैसी हो, होल नंबर हो, तभी वो पॉलिनोमियल Function कहलाएगा। तो ये पॉलिनोमियल Function कैसा होता है बेटा, जब भी आप इसका ग्राफ बनाओगे तो it is everywhere continuous, everywhere. तो ये पहले से आपको पता होना चाहिए सो that कभी भी इस्तेमाल हो तो आप लोग इसको देखते ही आंसर कर पाए। चलो रेशनल Function क्या होता है बेटा? रेशनल Function is कहता है कि सर एक पॉलिनोमियल Function को, एक पॉलिनोमियल Function को अगर मैं दूसरे पॉलिनोमियल Function से डिवाइड करके एक एक्सप्रेशन, नया एक्सप्रेशन बनाता हूं तो सर ये भी क्या हो जाएगा, ये सर एक रेशनल Function हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखो, जैसे x square plus three x plus two divided by x square plus five x plus six ले लेते हैं। So this is a rational function. ये भी क्या हो जाएगा सर, एवरीवेयर कॉन्टिन्यूस हो जाएगा, एक्सेप्ट उन जगह पर छोड़ देना जहां पर जी एक्स जीरो होता है। यानी सर कहां पर जी एक्स जीरो होगा, सर जी एक्स जीरो यानी ये वाला जीरो कहां पर होगा, ये जीरो होगा बेटा। एक्स की वैल्यू आपको माइनस के थ्री नहीं रखनी है और आपको एक्स की वैल्यू बच्चा क्या नहीं रखनी है, माइनस के टू नहीं रखनी है, क्योंकि जब जब आप एक्स की वैल्यू माइनस थ्री और माइनस टू रखोगे तो ये आपको जीरो दे देगा और जीरो दे देगा तो ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा और नॉट डिफाइंड हो जाएगा तो सर नॉट कॉन्टिन्यूस हो जाएगा। यानी ये बाकी हर जगह पर, हर जगह पर कॉन्टिन्यूस होगा, लेकिन सर एक्स की वैल्यू माइनस थ्री और माइनस टू रखने पर ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा, तो इसका मतलब ये वहां पर नॉट कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए। डन है भाई, चले चलो आगे चलो। और भी थियरम है क्या सर, और भी थियरम है दोस्त। ये क्या कह रहा है कि सर अगर एफ एक्स और जी एक्स जो है वो at x equals to c पर क्या है, कॉन्टिन्यूअस है, तो इसका मतलब ये हुआ कि सर फॉग, गॉफ, फॉफ, गॉग यानी कॉम्पोजिट फंक्शंस जो है वो भी कॉन्टिन्यूअस होंगे, तो ये हमें याद रखना है। अगला कह रहा है कि सर अगर एफ एक्स एक कॉन्टिन्यूअस Function है at x equals to c पर, तो इसका मतलब मॉड्यूलस एफ एक्स जो होगा वो भी सर कॉन्टिन्यूअस होगा, ये भी हमारे लिए काम की चीज है, हैं? ठीक है भाई, चलो आगे देखो, आगे हमारे पास इनका इस्तेमाल करते हुए कैसे चीजें आ रही हैं और ये सारा हम लोग ध्यान रख सकते हैं Limits के बाद। अब मैं डिफरेंशिएबिलिटी के अंदर एंटर कर रहा हूं क्योंकि ये काफी हद तक सेम ही रहेगा। इसके अंदर हम लोग एक लिमिट को निकाल रहे होते हैं दोस्त, and that limit is basic या फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड आप इसे बोल सकते हो, जिससे सभी डेरिवेटिव्स के फॉर्मूले तैयार होते हैं। तो ये जो लिमिट है बेटा, ये डेफिनेशन ऑफ डेरिवेटिव होती है, इसी लिमिट को हम लोग निकालते हैं डेरिवेटिव्स को ढूंढने के लिए। यहां पर आपको क्या समझना है दोस्त, आपको ये समझना है कि every differentiable function must be continuous, लेकिन not every continuous function is differentiable. हर जो Function डेरिवेटिव निकाला जा सकता है वो तो कॉन्टिन्यूअस होना ही पड़ेगा, लेकिन जो Function कॉन्टिन्यूअस है वो जरूरी नहीं कि उसका डिफरेंशिएशन भी निकाला जा सके। नहीं समझ में आया? इसे कुछ ऐसे समझिए बेटा, मैं इसको सबसे आसान तरीके से सब जब समझा कि हमने कहा कि सर हम पहाड़ों में क्या कर रहे हैं, कुछ बढ़िया बढ़िया पहाड़ों में आपने क्या किया दोस्त, आप गाड़ी चला रहे हो। क्या चला रहे हो? गाड़ी चला रहे हो। तो this is a continuous function sir. ये हमारे पास कैसा फंक्शन था सर? कॉन्टिन्यूअस फंक्शन था, है ना सर। आप एक पहाड़ ऐसा है जहां पर आपने ऐसे पहाड़ पे गाड़ी चलाई होगी सर, एक पहाड़ ऐसा है जो कि ऐसे करके ऊपर गया, फिर खाई बनी और फिर ऊपर ऐसे चला गया है। एक पहाड़ ऐसा है जो खाई बनी और फिर ऊपर चला गया, तो खाई को बेटा मैं ऐसे करके जोड़ूंगा नहीं, मैं ऐसे करके बनाऊंगा, है ऐसे करके एक पहाड़ है, यहां से सीधा सीधा खाई है दोस्त, आप इसके ऊपर ऐसे करके गाड़ी तो नहीं चला पाओगे, चला ठीक है। अब आप कह रहे हो कि सर जब मैं यहां पर गाड़ी चला रहा हूं इन दिस पोजीशन, तो इस वक्त मेरा जो डायरेक्शन ऑफ मोशन होगा वो ये होगा। यहां पर गाड़ी चला रहा हूं तो इस वक्त मेरा डायरेक्शन ऑफ मोशन ये होगा। यहां पर गाड़ी चला रहा हूं तो सर इस वक्त डायरेक्शन ऑफ मोशन ये होगा। तो जब भी आप किसी कॉन्टिन्यूअस कर्व पे ड्राइव कर रहे होगे, ठीक है, कॉन्टिन्यूअस कर्व पे जब आप ड्राइविंग कर रहे होगे तो आपका एक पर्टिकुलर डायरेक्शन ऑफ मोशन होगा। लेकिन सर कॉन्टिन्यूअस कर्व तो ये भी है, कॉन्टिन्यूअस कर्व में बेटा जब आप यहां पर गाड़ी चला रहे होगे तब आपका डायरेक्शन ऑफ मोशन ये होगा, जब आप यहां पर गाड़ी चला रहे होगे तो तब आपका डायरेक्शन ऑफ मोशन ये होगा। लेकिन आप सोचिए जब आपकी गाड़ी बिल्कुल ऊपर पहुंच जाएगी तब आपकी गाड़ी नोक में ना ऐसे झूलने लग जाएगी, झूलने लग जाएगी, बिल्कुल नोक पे जब गाड़ी पहुंच जाएगी तब आप फंस जाओगे। आप कहोगे कि भाई अब तो गाड़ी तो फंस गई, अब क्या करें, पीछे से धक्का लगाओ, पीछे भी खाई आगे भी खाई, तो धक्का कैसे लगाओगे। तब आपकी गाड़ी कभी इस तरफ झूल रही होगी, कभी इस तरफ झूल रही होगी, तो ऊपर नीचे हो रही होगी, तो there is no single direction of motion. इस पोजीशन पर no single direction of motion. तो सर मैं यहां पर बोलूंगा कि अगर सिर्फ एक ही डायरेक्शन ऑफ मोशन आ रही है तो डिफरेंशिएबल है, अगर सिंगल डायरेक्शन ऑफ मोशन नहीं आ रही है तो सर नॉट डिफरेंशिएबल होगा। यानी हम यहां से कह पा रहे हैं कि sir not every continuous function, not every continuous function, यानी ये दोनों कॉन्टिन्यूअस फंक्शन थे, लेकिन सर इसमें से ऊपर वाला कैसा था, डिफरेंशिएबल था, नीचे वाला डिफरेंशिएबल नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि बेटा इसे आपको याद कैसे करना है सर, इसे याद करना है शार्प एजेस से। किससे याद करना है दोस्त? इसे आपको याद करना है शार्प एज, पॉइंटेड एज आप इसे बोल सकते हो, शार्प एज आप इसे बोल सकते हो, आप कैसे भी बुलाओ, बस आपको ये याद रखना है कि सर नोक नहीं बननी चाहिए। अगर नोक बन रही है, अगर नोक बन रही है सर तो उस पोजीशन पर, ठीक उस पोजीशन पर हम लोग बोलेंगे नॉट डिफरेंशिएबल। सर बाकी जगह पे बोल सकते हैं क्या? बेटा बाकी जगह पे नोक बन रही है क्या? आप बोलोगे सर नहीं, बाकी जगहों पे तो नोक नहीं बन रही है। अगर मैं इन जगहों पे चेक करूं, ये वाली जगह पे चेक करूं, ये वाली जगह पे ये चेक करूं, या फिर ये वाली जगह पे, या फिर ये वाली जगह पे चेक करूं, तो आप इन जगहों पर क्या बोलोगे कि सर इन जगहों पर डिफरेंशिएबल है। कैसा है दोस्त? डिफरेंशिएबल है इन जगहों पर, क्यों? क्योंकि सर इन जगहों पर जो आपका डायरेक्शन ऑफ मोशन था वो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में था, एक ही डायरेक्शन में था, इन जगहों पर आपको चेंज नहीं करना पड़ा। लेकिन जब आप ऊपर पहुंच गए होंगे तो आपका डायरेक्शन कभी ये था, कभी ये था, कभी ये था, तो not a single direction of motion. तो सिर्फ जिस जगह पर आपको शार्प एज मिल रही है वहां पर नॉट डिफरेंशिएबल होगा। जिन जगह पर आपको एक ही डायरेक्शन मिल रहा है यानी स्मूथ कर्व है, ठीक है, कोई शार्प एज नहीं मिल रहा है, तो उस जगह पर आप डिफरेंशिएबल बोल सकते हैं। लेकिन सर अगर कर्व टूट गया, अगर नॉट कॉन्टिन्यूअस है, तो नॉट कॉन्टिन्यूअस का मतलब आप सीधा सीधा बोल देना बेटा नॉट डिफरेंशिएबल, क्योंकि सर कोई फंक्शन अगर कॉन्टिन्यूअस ही नहीं है तो गाड़ी कभी ना कभी तो खाई पे आकर रुकेगी, और खाई पर कभी इधर झूलेगी कभी इधर झूलेगी। अगर आप गाड़ी यहां से लेकर आते तो गाड़ी इस वाली खाई में रुक जाती, कभी इधर झूलती कभी इधर झूलती, है ना। तो सर अगर फंक्शन नॉट कॉन्टिन्यूअस है तो इसका मतलब ऑटोमेटिकली नॉट डिफरेंशिएबल होगा। लेकिन अगर फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है तो जरूरी नहीं कि वो डिफरेंशिएबल होगा। There should not be any pointed edge so that कि ये डिफरेंशिएबल ना हो पाए। तो हम लोग स्मूथ कर्व के ऊपर Continuity बोलते हैं, पॉइंटेड एंड और या फिर पॉइंटेड एजेस या फिर हम लोग ऐसे ब्रेकेज पॉइंट के बारे में बात करें तो वहां पर नॉट डिफरेंशिएबल होगा। इसके साथ साथ हमें क्या जान लेना है कि सर डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस को लेकर जान लेना है, लेकिन डिफरेंशिएबिलिटी की जो डेफिनेशन होती है बेटा वो लिमिट लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकाली जाती है ऐसे, राइट हैंड डेरिवेटिव निकाली जाती है ऐसे। मैं आप लोगों को एक कमाल की चीज करके जरूर बताऊंगा ताकि आप लोगों का एक बेसिक आइडिया समझ में आ जाए कि ये कैसे हो रहा है, कहां से आ रहा है, सो that एक आइडिया हम लोगों को मिल जाए। जैसे मान लीजिए बच्चे आप लोग जानते हैं कि सर अगर y बराबर हमारे पास sin x है तो y डैश हमारे पास कितना होता है सर, cos x होता है, है ना, कितना होता है, cos x होता है। तो अगर मैं आपसे ये कहूं कि सर y बरा-, y डैश बराबर cos x होता है तो हम लोग ये कहेंगे कि सर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू क्या हो जाएगी। आप कहोगे सर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू हमारे पास हो जाएगी कॉस में हम लोग डाल देंगे at x equals to zero पर, तो आप कहेंगे सर कॉस जीरो कितना हो जाएगा सर, जीरो हो जाएगा। सर नहीं, कॉस जीरो हमारे पास वन हो जाएगा। राइट हैंड डेरिवेटिव कितना हो जाएगा दोस्त, right hand derivative at x equals to zero हमारे पास हो जाएगा सर कॉस जीरो हो जाएगा, इक्वल्स टू हमारे पास वन हो जाएगा। तब आप कहेंगे कि सर ये फंक्शन जो है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों बराबर हैं, इसीलिए सर ये डिफरेंशिएबल कहलाएगा। लेकिन इसमें मजा नहीं आया, इसमें मजा नहीं आया। मजा आएगा तब जब आपके फंक्शन टूट रहे होंगे। क्या होंगे सर, फंक्शन टूट रहे होंगे, तब आप मुझे ऐसे बोलोगे कि सर फंक्शन एफ एक्स जो है, सपोज करो इधर x का स्क्वायर है, है ना, और इधर हमारे पास फोर एक्स प्लस टू है। अभी आप मुझे बोलोगे कि सर x ग्रेटर देन टू के लिए ये है, x less than equal to two के लिए ये है हमारे पास।
आप मुझे कहोगे कि सर अगर मैं इसको सॉल्व करना चाहूं, जरा ध्यान से देखिए, एक मेथड तो ये होता है, कौन सा वाला सर? एक मेथड ये होता है कि आप left hand derivative first principle से निकालें at x equals to two पर। कहां पर? At x equals to, sir function बदल रहा है तो यही चांसेस है टूटने के। तो जब मैं इसे देखूंगा तो आप कहेंगे सर एफ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा limit h tends to zero, यहां हो जाएगा बेटा एफ टू माइनस एच हो जाएगा और माइनस एफ एच हो जाएगा, एफ टू हो जाएगा दोस्त, कितना एफ टू हो जाएगा, डिवाइडेड बाई माइनस एच आ जाएगा। बेटा फंक्शन की बात करें तो सर ग्राफिकली हम लोगों ने ऐसे समझा था कि ये फंक्शन कहां कहां पर डिफाइन हो रहा है सर, टू के लेफ्ट में बोले तो four x plus two define हो रहा है, टू पर बोले तो four x plus two define हो रहा है, टू के राइट पर बोले तो बच्चा एक्स का स्क्वायर डिफाइन हो रहा है। क्या डिफाइन हो रहा है? एक्स का स्क्वायर डिफाइन हो रहा है। सो अगर मैं टू माइनस एच लूंगा और लेफ्ट हैंड साइड से लूंगा तो सर लेफ्ट से फंक्शन मेरा फोर एक्स प्लस टू है, है ना, फोर एक्स प्लस टू है। तो आप कहोगे सर फोर एक्स प्लस टू है तो एफ एक्स की वैल्यू अगर फोर एक्स प्लस टू है तो एफ टू माइनस एच की वैल्यू हो जाएगी four two minus h plus two हो जाएगा, ये हो जाएगा। माइनस एफ टू कितना है सर, एफ टू हो जाएगा four into two plus two हो जाएगा, ठीक है सर, डिवाइडेड बाई दोस्त माइनस के एच आ रहा है, ओके सर। ये प्लस टू और माइनस टू कैंसिल हो गए, फोर टू जा एट माइनस एट कैंसिल हो गया, आपके पास बचा कितना दोस्त, आपके पास आप बोलोगे कि सर ये माइनस के फोर एच अपॉन में माइनस के एच बचा, तो मेरा आंसर कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, क्योंकि एच और एच आप काट दोगे तो कितना आ जाएगा दोस्त, फोर आ जाएगा। सर इस तरीके से लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकालूंगा। राइट हैंड डेरिवेटिव कैसे निकालूंगा, इतनी ही मेहनत मुझे राइट हैंड डेरिवेटिव के लिए करना पड़ेगा। At x equals to zero पर अगर मैं राइट हैंड डेरिवेटिव निकालता हूं तो यू विल से दैट कि sir limit h tends to zero हो जाएगा, यहां पर हमारे पास एफ टू प्लस एच हो जाएगा, सर टू नहीं एक्सटेंडिंग टू टू है, है ना, एच टेंड्स टू जीरो है, ये एक्सटेंडिंग टू टू है, टू प्लस एच हो जाएगा, माइनस के एफ टू हो जाएगा और डिवाइडेड बाई एच हो जाएगा। तो बेटा राइट हैंड साइड में फंक्शन सर एक्स स्क्वायर है, राइट हैंड साइड में फंक्शन एक्स स्क्वायर है, तो ये हो जाएगा हमारे पास limit h tends to zero, यहां आ जाएगा बेटा टू प्लस एच का whole square minus f two हो जाएगा बच्चे हमारे पास four into two plus two हो जाएगा और डिवाइडेड बाई हमारे पास एच आ रहा है, है सर फोर टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, तो हमारे पास कितना आ जाएगा बेटा फोर माइनस ये कितना हो गया सर, ये हो गया माइनस टेन, तो this is limit h tends to zero. ध्यान से देखिएगा बेटा, ये टू प्लस एच का स्क्वायर कितना हो जाएगा, four plus four h plus h का स्क्वायर, ठीक है, माइनस के फोर टू जा एट प्लस टू, फोर टू जा एट प्लस टू कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा सर, टेन आ जाएगा, इतना आ जाएगा, माइनस के टेन आ जाएगा, बट ये तो कैंसिल होना चाहिए था, है ना, अपॉन में एच ले लेते हैं। चलो ध्यान से देखना सर, ये जीरो अपॉन जीरो फॉर्म तो नहीं आ रहा है, ये तो इन्फिनाइट को जा रहा है। What is the problem here?
टू प्लस एच का हम लोग स्क्वायर करेंगे तो टू का square four plus four h plus h square minus four into two plus two. है जी, बिल्कुल। क्या दिक्कत आ रही है इसके अंदर भाई? इसके अंदर आपको समझ में आ रहा होगा कि पता है क्या गड़बड़ी हुई है। आप देखो, मैंने भी ध्यान नहीं दिया, गड़बड़ी क्या है कि सर इसके अंदर आप देखो कि ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस ही नहीं है। कैसे कॉन्टिन्यूअस नहीं है सर? भाई पहले हम लोग अगर इसका एल एच एल निकाल कर देखें तो एल एच एल कितना हो जाएगा, टू डालने पर टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा। और आर एच एल निकाल कर देखो दोस्त, आर एच एल निकालोगे तो two into four plus two plus two sir ten आ जाएगा। सर एल एच एल बराबर आर एच एल नहीं है तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी, लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट लिख देंगे। सर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी तो इसका मतलब नॉट कॉन्टिन्यूस बोलना पड़ेगा। सर नॉट कॉन्टिन्यूस बोलेंगे तो हम लोग क्या बोलेंगे सर, नॉट कॉन्टिन्यूस है तो नॉट डिफरेंशिएबल भी हो जाएगा। और तभी तो सोचूं मैं कि यहाँ आंसर क्यों नहीं आ रहा है दोस्त, यहाँ आंसर क्यों नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि सर यहाँ पे आगे जब आप करोगे तो फोर माइनस टेन माइनस के सिक्स हो जाएगा और फिर वो राइट हैंड डेरिवेटिव को नॉट डिफरेंशिएबल बोलेगा कि वहां से हमारे पास डिफरेंशिएबिलिटी नहीं मिल पा रही है, नहीं सॉल्व हो पा रहा है। तो सर यहां से हमारे पास क्या आ जाएगा, जब आप इसको प्रॉपरली सॉल्व करोगे तो यू विल गेट इन्फिनिटी। तो राइट हैंड डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। लेकिन क्या हम लोगों ने इतना दिमाग लगाकर ही कर लिया कि sir L H L R H L अगर फोर और टेन आ रहा है तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है, यानी कॉन्टिन्यूस नहीं है, यानी डिफरेंशिएबल नहीं है। तो मेरे कहने का यह मतलब है कि आप L H L R H L को भी चेक करें, पहले तो Continuity काम करनी चाहिए एंड देन उसके बाद ये डेरिवेटिव के कॉन्सेप्ट को आप ऐसे ना निकालकर एक तरीके से दूसरे तरीके में आंसर ला सकते हैं, जो कि हम लोग क्वेश्चंस के अंदर कर रहे होंगे। ठीक है, क्वेश्चंस के अंदर कर रहे होंगे। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव हम लोग थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं। साथ में हम लोग यहां पर चलते हैं नॉट डिफरेंशिएबल फंक्शंस, इन्हें पहचान लीजिए दोस्त, इन्हें पहचानने पर आपको बहुत फायदा होगा। सबसे पहले डिसकंटिन्यूअस फंक्शंस को पहचान लीजिए। एक गिफेक्स का फंक्शन होता है, फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन होते हैं, ये दोनों डिसकंटिन्यूअस फंक्शन होते हैं। गिफेक्स का ग्राफ कैसे बनता है दोस्त? ग्रिफेक्स का ग्राफ ऐसे बनता है। कैसे? ये है ना, गिफेक्स का ग्राफ ऐसे बनता है सर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। हमेशा हर इंटीजर वैल्यू पे क्या होता है, फंक्शन टूटता है, तो हर इंटीजर वैल्यू पे क्या होगा, ये नॉट डिफरेंशिएबल हो जाएगा। ठीक है सर। अब यहां से अगर मैं फ्रैक्शनल पार्ट वाले की बात करूं तो सर फ्रैक्शनल पार्ट का ग्राफ कैसा होता है? फ्रैक्शनल पार्ट का ग्राफ होता है इस तरीके से, जीरो से लेके वन तक की वैल्यू डिफाइन करवाता है, तो सर ये भी हमेशा जीरो से वन के बीच में, यानी कि हर इंटीजर पॉइंट पे ये फंक्शन टूट रहा होता है, तो this is also a discontinuous function. साथ में सर नॉट डिफरेंशिएबल फंक्शन, ये बाकी हर जगह पे डिफरेंशिएबल होगा लेकिन सिर्फ इंटीजर पॉइंट्स पे नॉट डिफरेंशिएबल हो जाएगा क्योंकि यहां पर ये डिसकंटिन्यूअस बन रहा है। ओके दोस्त, फिर हम लोग कहेंगे sir discontinuous at every integral point and not differentiable at integral, at every integral point और differentiable at every non integer point. Sir every not integer point पे ये डिफरेंशिएबल होगा। आगे देख लेते हैं दोस्त, हमारे पास और कौन सा फंक्शन आ रहा है, मॉड्यूलस फंक्शन। मॉड्यूलस फंक्शन की खास बात क्या है sir, modulus a x plus b function या फिर मॉड्यूलस साइन एक्स फंक्शन, जो भी मॉड्यूलस फंक्शन आप ले लो। जैसे आप मॉड्यूलस एक्स फंक्शन की बात करोगे तो मॉड्यूलस एक्स फंक्शन का ग्राफ कैसे बनता है सर, मॉड्यूलस एक्स फंक्शन का ग्राफ ऐसे बनता है। तब आप बोलोगे कि सर यहां पर हमारे पास क्या आ रहा है, पॉइंटेड एंड आ रहा है, दिस इज पॉइंटेड एज हमारे पास बन रहा है। तो सर ठीक इस जगह पर नॉट डिफरेंशिएबल होगा, बाकी जगह पे डिफरेंशिएबल होगा, ठीक है। एक और ग्राफ देख लीजिए बेटा, मॉड साइन एक्स का ग्राफ आप कैसे बनाएंगे। मॉड साइन एक्स का ग्राफ जब आप बनाएंगे तो आप कहेंगे सर साइन एक्स का ग्राफ जब तक पॉजिटिव है तब तक अच्छा है, जब नेगेटिव की तरफ जाता है तो नेगेटिव ना जाकर सर ये पॉजिटिव बन जाता है, फिर से नेगेटिव ना जाकर बेटा पॉजिटिव बन जाता है, फिर से नेगेटिव ना जाकर पॉजिटिव बन जाता है। तो आप यहां पर देखकर बोलोगे कि sir these are the points जहां पर हमारे पास पॉइंटेड एंड्स आ रहे हैं। क्या आ रहे हैं दोस्त, पॉइंटेड एंड्स हमारे पास आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये इन इन जगहों पर क्या होगा, इन इन जगहों पर नॉट डिफरेंशिएबल होगा क्योंकि यहां पर टेंजेंट हमारा एक डायरेक्शन में नहीं होगा, लेकिन ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस हैं। तो modulus functions are continuous functions, but वो डिफरेंशिएबल नहीं होते हैं उन जगहों पर जहां पर पॉइंटेड एंड बन रहे हों। तो पूरी चीज मैं बेटा आप लोगों को अब ब्रीफ करना चाहूंगा, उस ब्रीफिंग को आराम से पढ़ लीजिए कि सर सारी चीज जो हमें इस वक्त हमें ध्यान रखनी है क्वेश्चन लगाने से पहले कि एलएचएल और आरएचएल बराबर होने चाहिए हमारे पास लिमिट एग्जिस्टेंस के लिए, कि लिमिट एग्जिस्ट करेगी, ठीक है। दूसरी चीज सर एलएचएल आरएचएल और फंक्शन की वैल्यू बराबर होनी चाहिए उस पॉइंट पर, तो हम लोग बोलेंगे कॉन्टिन्यूअस। क्या बोलेंगे दोस्त, कॉन्टिन्यूअस बोलेंगे, ठीक है। सर हमारे पास तीसरी चीज में एलएचडी लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव क्या होने चाहिए सर, बराबर होने चाहिए डिफरेंशिएबल के लिए, ठीक है दोस्त, ओके सर। और हमारे पास क्या क्या कॉन्सेप्ट निकल कर आए, हमारे पास एक कॉन्सेप्ट निकल कर आया चौथा, ये थोड़ा अलग रंग से लिख रहा हूं क्यों कि सर पॉइंटेड एंड्स अगर होंगे, पॉइंटेड एजेस अगर होंगे तो हम लोग बोलेंगे नॉट डिफरेंशिएबल, बट कॉन्टिन्यूअस, कि पॉइंटेड एजेस हैं लेकिन सर कॉन्टिन्यूअस तो हैं लेकिन डिफरेंशिएबल नहीं होंगे। और अगर बच्चा नॉट कॉन्टिन्यूअस लिखा हुआ है तो नॉट कॉन्टिन्यूअस का डायरेक्ट डायरेक्ट मतलब होगा नॉट डिफरेंशिएबल, ठीक है। अच्छा, सिक्स वाले में मैं ये कहूँगा कि sir limit does not exist लिखा हुआ है तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट का डायरेक्ट डायरेक्ट मतलब होगा नॉट कंटिन्यूअस, और नॉट कंटिन्यूअस का डायरेक्ट डायरेक्ट मतलब होगा नॉट डिफरेंशिएबल। ये डायरेक्ट रिजल्ट्स आप लोगों को बेटा याद होने चाहिए। ये अगर आप समझते हो इन चीजों को, अगर आप पॉइंट आउट करके चलते हो तो आपको इस पूरे लिमिट वाले टॉपिक में कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो हो जाए, अब शुरू हो जाए, क्वेश्चंस करना शुरू करें, आपको सारी चीजें कैसे रिकॉल करेंगे वो देखते हुए चले। तो ये रहा सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, जहाँ पर लिखा है limit extending to zero one minus cos cube four x divided by x square. इसमें क्या लगाएँ सर? L'Hospital लगा दें। L'Hospital लगाने में बेटा चेन रूल वगैरह सब कुछ लगाना पड़ेगा, तो लगाते हैं सर। देखो जीरो अपॉन जीरो फॉर्म बन जाएगा, ये बजाएगा वन माइनस वन, ये हो जाएगा जीरो, यानी सर जीरो अपॉन जीरो फॉर्म है। ये क्या बन रहा है बेटा? जीरो अपॉन जीरो फॉर्म है। तो L'Hospital's लगा दो दोस्त। L'Hospital लगाएँगे तो सर वन माइनस वन का हो जाएगा zero, minus cos cube four x का हो जाएगा three cos square four x हो जाएगा, और मल्टीप्लाई में कॉस फोर एक्स का हो जाएगा माइनस साइन फोर एक्स हो जाएगा, और फोर एक्स का हो जाएगा बेटा फोर हो जाएगा, divided by sir x square का डेरिवेटिव टू एक्स हो जाएगा। लिमिट क्या चल रही है sir? Limit extending to zero चल रही है। बढ़िया, मजा आ गया दोस्त, है ना। आप ध्यान से देखिए कि आपको इसमें क्या करना है। आप कहेंगे कि सर अगर मैंने, अगर मैंने ये जो साइन फोर एक्स है इसके अपॉन में एक्स को रहने दिया और इस टू की जगह पे मैंने क्या ला दिया बेटा, इस टू की जगह पे मैंने फोर ला दिया और मल्टीप्लाई बाई फोर भी मैंने कर दिया, तो बची हुई चीज हमारे पास क्या है सर? बची हुई चीज हमारे पास है फोर, इसके अपॉन में बेटा टू को ले आते हैं, इस वाले टू को इसके अपॉन में ले आते हैं, और बचा हुआ माइनस माइनस बेटा plus three cos square four x हो जाएगा। इन सबको मैंने अलग कर दिया तो ये बन जाएगा बेटा लिमिट थ्योरम, जब लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो जा रही है। ठीक है सर, जीरो यहां डालूँगा तो ये थ्री इंटू वन का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि सर कॉस जीरो वन होता है। साइन फोर एक्स अपॉन में फोर एक्स सर वन हो जाएगा लिमिट थ्योरम की मदद से। सर ये फोर अपॉन में टू टू हो जाएगा और ये फोर का फोर आ जाएगा, तो फोर टू जा एट, थ्री जा ट्वेंटी फोर आ जाएगा, और हमारा आंसर क्या हो गया बेटा? Option number C is the correct answer. ठीक है भाई, क्या किया सर? लिमिट थ्योरम लगाया। अब ये क्वेश्चन महँगा क्यों हो गया? क्योंकि बेटा इसमें मुझे चेन रूल भी लगाना पड़ा। तो अब ये चेन रूल क्या है अगली क्लास में पता चल जाएगा। ठीक है, चलो अगला सवाल देखो।
नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चा, यहाँ पर what is the limit of this function. देखो बेटा मैं इसमें चेन रूल लगाने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूं, मैं इसे फैक्टराइज करने में इंटरेस्टेड हूं। कैसे सर, ध्यान से देखना। ये ऊपर वाला फंक्शन जो है ये आपका टू साइन एक्स और minus one multiply sine x plus one में ये बेटा आपका फैक्टराइज हो जाएगा। नीचे वाला function two sine x minus one multiply sine x minus one में ये फैक्टराइज हो जाएगा। और लिमिट आपकी क्या चल रही है बेटा, लिमिट आपकी extending to pi by six चल रही है। तो आप कहोगे कि सर इसको काट दें, हाँ बेटा काट दो। काटने के बाद जब आप पाई बाई सिक्स रखोगे तो साइन पाई बाई सिक्स बेटा वन बाई टू प्लस वन हो जाएगा और one by two minus one हो जाएगा। सो ये हो गया थ्री बाई टू, ये हो गया minus one by two, so answer should be minus के थ्री और option number D is the correct answer. खत्म ये सवाल भी। सर फैक्टराइजेशन से चला गया, इतना देखने में इतना भयानक सवाल और फैक्टराइजेशन, हम तो L'Hospital's लगा देते। अगर आप बेटा इसमें L'Hospital लगाते तो इन द एंड वो सॉल्व हो जाता, बिल्कुल हो जाता, लेकिन मजा तो इसमें भी आया। दोनों में आ जाएगा, दोनों में आ जाएगा। आप दोनों मेथड से करिए। अगर आप चाहते हैं तो मैं L'Hospital's लगा के बता दूं, चलो L'Hospital's लगा के भी देख लो बच्चा, एक बार L'Hospital's लगा के भी देख लो, क्या ये सर L'Hospital से आसान हो सकता है, करवा के देख लें। जब मैं टू साइन स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव करूंगा तो ये बन जाएगा four sine x cos x बन जाएगा, ठीक है सर, और प्लस साइन एक्स का बेटा कॉस एक्स बन जाएगा, ठीक है सर, डिवाइडेड बाई सर ये बन जाएगा four sine x cos x बन जाएगा और ये माइनस के थ्री कॉस एक्स बन जाएगा। ओके सर, इसमें limit extending to pi by six ले लेते हैं। पाई बाई सिक्स लेने से क्या होगा सर, सबसे पहले तो सबके पास कॉस एक्स है वो उड़ा दो, सबके पास कॉस एक्स है तो सबके पास कॉस एक्स उड़ा दो, तो मेरा नया जो लिमिट बन जाएगा वो लिमिट बन जाएगा x tending to pi by six, multiply में यहाँ पे four sine x plus one आ जाएगा और divided by four sine x minus three आ जाएगा। चलिए वैल्यू रखकर देखते हैं सर, पाई बाई सिक्स रखूंगा तो four into one by two plus one हो जाएगा, four into one by two plus one हो जाएगा और divided by four into one by two minus three हो जाएगा। सो आप कहेंगे सर यहां पर हमारे पास आंसर कितना आ रहा है, कितना आ रहा है दोस्त, कितना आ रहा है, माइनस थ्री तो नहीं आ रहा है, आ रहा है क्या? Okay let's check, pi by six रखेंगे तो फोर टू जा फोर से टू प्लस वन थ्री आ जाएगा, डिवाइडेड बाई यहां पर हमारे पास फोर से टू माइनस थ्री बेटा माइनस वन आ रहा है, बिल्कुल सर बिल्कुल माइनस थ्री आ रहा है। देखो यहां पर मैं कैलकुलेशन कुछ और ही कर रहा था, so option number four is the correct answer. ठीक है भाई, ऐसे भी हो सकता था। चलते हैं अगले सवाल पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, what is the limit theta tends to zero, one minus cos theta divided by theta आपको दिया हुआ है। देखो दोस्त, आप लोग जानते होंगे कि वन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू जो होगी वो two sine square theta by two हो जाएगा। यानी अगर मैं under the root one minus cos theta लिखता हूं तो ये root two sine theta by two के बराबर हो जाएगा। हाँ सर, हो तो जाएगा। तो ये लिमिट आपका कुछ ऐसा दिखना शुरू हो जाएगा, limit theta tends to zero, ये बन गया root two sine theta by two divided by theta. Sir ये देखो ना, अगर मैं इसको एक बाई टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देता हूं तो ये अपना एक लिमिट थ्योरम बना देगा, और लिमिट थ्योरम बनाते ही बच्चे हमारे पास क्या आ जाएगा, रूट टू अपॉन में ये टू आ जाएगा, और ये जो वैल्यू आप लोग देख पा रहे हो ये वाला, इसकी वैल्यू सर वन हो जाएगी, तो आंसर हो गया वन अपॉन में two. So option number one upon में root two, so option number C is the correct answer. भाई बढ़िया, खत्म हो गया सवाल, है ना? कर सकते थे बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल करेंगे भाई, ऐसे ही करेंगे। चलो अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है sir, if limit extending to pi by two sine x upon में एक्स बराबर एल है और limit extending to infinity cos x upon में एक्स बराबर एम है, then which one of the following is correct. देखो ये काफी अच्छा सवाल था बेटा। देखो इसने कहा limit extending to pi by two रखने के लिए बोला है, है ना। ये वैल्यू हमें एल के बराबर दे रहा है और यहाँ पे साइन एक्स अपॉन में एक्स दे रहा है, तो sine pi by two sir one होता है और एक्स के नीचे पाई बाई टू डाल दूंगा तो इसकी पलटी मारो तो बेटा क्या हो जाएगा, टू बाई पाई हो जाएगा। तो क्या सर एल की वैल्यू टू बाई पाई होगी, तो एल की वैल्यू टू बाई पाई होगी, तो ये दोनों खत्म हो गए। अब एम की वैल्यू निकालते हैं। एम की वैल्यू आप निकालोगे तो ये आपको बेटा लिमिट एक्सटेंडिंग टू इंफिनिटी दे रहा है, ठीक है। यहां पर कॉस एक्स अपॉन में एक्स है, सो कॉस इंफिनिटी हो जाएगा, अपॉन में इंफिनिटी हो जाएगा। बहुत बच्चे बोलेंगे सर ये Indeterminate फॉर्म है, इंफिनिटी बाय इंफिनिटी है, लेकिन बेटा ध्यान से देखो, कॉस एक्स का ग्राफ को स्टडी करो तो कॉस एक्स का ग्राफ जो है उसकी मैक्सिमम वैल्यू सर वन होती है और उसकी मिनिमम वैल्यू जो होती है वो माइनस वन होती है। चाहे आप एक्स की वैल्यू इंफिनिटी तक ले जाओ, आपका ग्राफ जो है मैक्सिमम वैल्यू वन या मिनिमम वैल्यू माइनस वन के बीच में ही रहेगी। तो अगर ये ऐसा है मेरे दोस्त, अगर ये ऐसा है तो मैं बोलूंगा कि सर ये एक नंबर होगा, एक कांस्टेंट नंबर होगा जो कि ऑसिलेट कर रहा होगा, ठीक है, बिटवीन वन एंड माइनस वन के बीच में नंबर होगा, और अपॉन में बेटा इंफिनिटी है तो नंबर अपॉन में इंफिनिटी बेटा जीरो हो जाता है। तो सर एम की वैल्यू जीरो होनी चाहिए, so option number C is the correct answer. ठीक है, चलो अगला सवाल देखते हैं फिर। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन।
What is the limit extending to zero e की power x minus one minus x upon में एक्स स्क्वायर कुछ ऐसा दे रखा है। तो हम लोग इसमें क्या करें सर, इसमें L'Hospital's लगा दें, लगा दो दोस्त, L'Hospital से काम मुझे लग रहा है आसान हो जाएगा। तो ये तब आपको पता चलता है कि कौन सा मेथड लगाएं जब आप एक्चुअली में प्रैक्टिस बहुत ज्यादा कर चुके होंगे। आपको एकदम से नहीं लगेगा कि एल से L'Hospital से करना चाहिए, इसे लिमिट थ्योरम से करना चाहिए, किससे करना चाहिए। ये करते करते आएगा ना, एकदम से नहीं आएगा। चलो करके बताता हूं बेटा। E की पावर x का डेरिवेटिव हो जाएगा e की power x minus one plus x का डेरिवेटिव हो जाएगा वन, और इसके अपॉन में आ जाएगा बेटा टू एक्स आ जाएगा। इस पर अगर अब मैं लिमिट एक्सटेंडिंग टू इंफिनिटी लगाऊंगा तो आप चाहो तो बेटा यहां पर फिर से देखोगे कि sir zero upon zero form आ रहा है, तो हम ऐसा तो नहीं कर सकते। तो हम क्या करें सर, फिर से डेरिवेटिव करना है, फिर से डेरिवेटिव कर लो, या फिर आप लिमिट थ्योरम लगा लो। आप बोलोगे सर e की पावर x का डेरिवेटिव e की पावर x हो जाएगा और टू एक्स का टू हो जाएगा। जैसे ही जीरो डालोगे बेटा ऊपर वन और नीचे टू आ जाएगा। So one upon two is the answer. So option number B is the correct answer. ठीक है भाई, बढ़िया, ये सवाल भी खत्म हो गया। तो L'Hospital's काफी हेल्प करेगा, ये नहीं कहूंगा कि हर सवाल में करेगा, लेकिन जहां जहां करेगा वहां वहां जरूर लगाएं। और एल्जेब्राइक मैनिपुलेशन के मेथड्स को भी अच्छे से याद रखना है, याद रखना है भाई, याद रखना है। चले चलो अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The value of k which makes f x continuous at x equals to zero. यानी ये कह रहा है कि सर जो हमारे पास एल एच एल या फिर लिमिट की वैल्यू होगी, जो भी हमारे पास limit extending to zero f x की वैल्यू होगी वो कंफर्म हमारे एफ जीरो के बराबर होना चाहिए, है ना। तो सर फंक्शन हमारे पास साइन एक्स है, अगर मैं limit extending to zero sine x निकालना चाहूं तो आप कहोगे सर साइन जीरो कितना होता है? सर साइन जीरो तो जीरो होता है, तो ये Indeterminate फॉर्म नहीं है, तो इसका मतलब सर एफ जीरो की वैल्यू क्या होगी? जीरो होगी। ये सब पूछा जा रहा है, कॉमन सेंस है दोस्त, बिल्कुल कॉमन सेंस है, बिल्कुल बिल्कुल हलवा चीज है, ये बहुत आसान चीजें हैं कि सर मुझे के की वैल्यू पूछी जा रही है, एफ जीरो यानी कि हमें ये जो वैल्यू दिया गया एफ जीरो, ये कितना दिया गया दोस्त, ये हमें के दिया गया है, तो के की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर? अगर लिमिट की वैल्यू जीरो आ रही है तो के की वैल्यू भी जीरो हो जाएगी, because function continuous है at x equals to zero. ठीक है, चलो आगे चलो। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है sir if the function this is continuous at each point in its domain then what is the value of f zero. Sir f zero की वैल्यू मांग रहा है और ये हर जगह पे कॉन्टिन्यूअस है, तो ये लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो किसके बराबर होगा सर? एफ एक्स के बराबर होगा। इसका मतलब लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो किसके बराबर हो जाएगा सर? ये हो जाएगा two x minus sine inverse में एक्स हो जाएगा divided by two x plus tan inverse में एक्स हमें दिया गया है। अब अगर मैं इस पूरे फंक्शन को x से डिवाइड कर देता हूं, यहां से x से डिवाइड, यहां से x से डिवाइड, यहां से x से डिवाइड और यहां से भी x से डिवाइड, तो भाई यहां क्या होने वाला है सर? यहां x और x कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है।
ये बेटा एक लिमिट थ्योरम बन जाएगी, ये बेटा एक लिमिट थ्योरम बन जाएगी। तो सर इनका आंसर क्या आ जाएगा? सर ये तो टू है ही, इसका आंसर आ जाएगा वन, ये तो टू है ही, इसका आंसर आ जाएगा वन, यानी ऊपर से वन नीचे से थ्री, तो आंसर हो जाएगा वन अपॉन में three. So option number B is the correct answer. ये हो जाएगा हमारे एफ जीरो की वैल्यू। यानी ये कहना चाहता है कि एफ जीरो की वैल्यू कितनी होनी चाहिए सो that ये फंक्शन क्या हो जाए दोस्त, कॉन्टिन्यूस हो जाए। क्या हो जाए? कॉन्टिन्यूस हो जाए। तो हमने कहा सर लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की लिमिट एग्जिस्ट करवा दो, तो वो तो हमारे पास वन अपॉन थ्री आ रही है। तो सर अगर ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस होना चाहिए तो इस फंक्शन की जो वैल्यू है उस पॉइंट पर वो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट के बराबर होनी चाहिए, that is one by three होनी चाहिए, so that it this function becomes continuous. Okay, चले अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि sir consider the function this, which one of the following is correct in respect of the function. बेटा देखो यहां पर हमें एफ जीरो की वैल्यू कितनी दी है, एफ जीरो की वैल्यू क्या होनी चाहिए sir, limit extending to zero f x के बराबर होनी चाहिए, फंक्शन के डेफिनेशन के हिसाब से ये होना चाहिए। एफ जीरो कितना दे रहा है सर, एफ जीरो हमें दे रहा है टू हंड्रेड एंड टू अपॉन में फिफ्टीन दे रहा है। यहां से अगर आप लिमिट निकालोगे बेटा एक्सटेंडिंग टू जीरो किसकी sir, sine two x upon में five x, sine two x upon में फाइव एक्स, तो सर ये तो जीरो अपॉन जीरो फॉर्म बना रहा है, लेकिन अगर ये जीरो अपॉन जीरो फॉर्म बना रहा है तो आप इसमें L'Hospital लगा सकते हो, आप इसमें लिमिट थ्योरम लगा सकते हो। अगर मैं आपसे इसमें लिमिट थ्योरम लगाने के लिए बोलूं तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, आप लिख सकते हो कि लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो, यहां पर साइन टू एक्स है तो सर टू एक्स को नीचे रहने देते हैं, तो ये टू कहां से आया सर, ये टू जहां से भी आया उसको हमने ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया और फाइव को नीचे रहने दिया, तो इसका आंसर आ जाएगा बेटा one into two by five आ जाएगा। So answer will be one two upon five आ जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्त, one into two by five. So हमारा आंसर कितना होगा सर, यहां से वैल्यू आ जाएगी टू अपॉन में फाइव, लेकिन इसकी वैल्यू तो सर टू अपॉन में फिफ्टीन आ रही है, है ना, इसकी वैल्यू टू अपॉन फिफ्टीन आ रही है, तो ये भी नॉट इक्वल है, ये भी नॉट इक्वल है, ये भी नॉट इक्वल है, ये भी नॉट इक्वल हो जाएगा सर, ये बराबर नहीं होंगे। तो सर लिमिट जो है वो हमारे फंक्शन के वैल्यू के बराबर नहीं आ रही है, तो इसका मतलब हम बोलेंगे कि it is not continuous at x बराबर zero. So option number A is the correct answer. ठीक है दोस्त, समझ में आया? चलो बढ़िया, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, If fx बराबर this function for x not equals to 3 is continuous at x equals to 3, then, then which one of the following is correct? देखो बेटा, अगर continuous दिया हुआ है इसका मतलब f3 जो होगा वो limit extending to 0 f3 के बराबर होगा, fx के बराबर होगा, है ना, ये इसके बराबर होना चाहिए सर, लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए इसकी। लिमिट एग्जिस्ट करवा दो दोस्त, ये लिमिट एक्सटेंडिंग टू 3 आ रही है, यहाँ पर x square minus nine divided by X square minus two x minus three दिया है, तो आप कहोगे सर जैसे ही मैं इसमें लिमिट डालूंगा तो ये जीरो पॉइंट जीरो फॉर्म बना रहा है, तो क्या करें, L'Hospital लगा दे, लगा दो दोस्त, L'Hospital लगा दो। तो L'Hospital लगाते ही आप कहोगे सर ऊपर तो हमारे पास टू एक्स आ जाएगा, नीचे आ जाएगा टू एक्स माइनस टू। अब वैल्यू डालिए तो बेटा ऊपर सिक्स आ जाएगा, नीचे फोर आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा थ्री बाई टू। तो हमारा आंसर क्या हो गया दोस्त, थ्री बाई टू यानी one point five, option number B is the correct answer. ठीक है, बढ़िया, मजा आ रहा है एकदम। चलो आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। If modulus x plus modulus x minus one then which one of the following is correct. बेटा देखो कॉन्टिन्यूअस तो है, ठीक है। मॉडुलस एक्स फंक्शन कैसा होता है दोस्त, हम लोगों ने अभी अभी पढ़ा। सर मॉडुलस एक्स फंक्शन कैसा होता है? सर मॉडुलस एक्स फंक्शन हमारे पास, ये देखो पहले मैं बता देता हूं अच्छे से। मॉडुलस एक्स फंक्शन ऐसे बनता है सर, ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। मॉडुलस एक्स माइनस वन जो है वो सर ऐसे फंक्शन बनता है, वन पर ये फंक्शन बनता है, तो this is a continuous function, this is a continuous function. यानी सर अगर ये दोनों कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है तो इसका मतलब एफ एक्स जो होगा वो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन होगा, जीरो पर भी होगा सर, वन पर भी होगा। So option number A is the correct answer, जो कि हमने लिमिट थ्योरम में सीखा था कि अगर दो फंक्शन कॉन्टिन्यूअस हैं तो उनका एडिशन, डिफरेंस, प्रोडक्ट और क्वोशिएंट भी कॉन्टिन्यूअस होगा। बस क्वोशिएंट में हमें ये ध्यान रखना है कि डिनोमिनेटर जीरो ना हो जाए, बस उस वाले पॉइंट्स को इग्नोर करना, बाकी जगह पे वो कॉन्टिन्यूअस होगा। तो this will be a continuous function. ये हमारे पास मॉड्यूलस एक्स का ग्राफ, ये हमारे पास मॉड्यूलस एक्स माइनस वन का ग्राफ, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो सर हमारे पास वो भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन बनेगा। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, क्या कह रहा है, function is defined in zero to infinity, zero to infinity में डिफाइन किया गया है बाय दिस फंक्शन, ठीक है। And which one of the following is correct in respect of the derivative of the function f dash x. देखो बेटा अगर मैं इस फंक्शन का डायरेक्टली डेरिवेटिव निकालता हूं तो डेरिवेटिव हमारे तीन अलग अलग जगहों पर अलग अलग डेरिवेटिव होगा। यानी पहला रीजन है जीरो से लेके, जीरो से लेके वन के बीच में, है ना। फिर दूसरा रीजन है वन से लेके बेटा टू के बीच में, और दूसरा फिर अगला रीजन है बेटा टू से लेके इंफिनिटी के बीच में, ये रीजन है। यहां पर इसका डेरिवेटिव कर दोगे तो कितना हो जाएगा सर, माइनस के टू एक्स हो जाएगा। हाँ जी सर, माइनस के टू एक्स हो जाएगा। इसका डेरिवेटिव कर दोगे तो कितना हो जाएगा दोस्त, वन अपॉन में एक्स हो जाएगा। सर इसका डेरिवेटिव कर दोगे तो कितना हो जाएगा, यहां पर log two sir zero minus one sir zero, point five x का डेरिवेटिव पॉइंट फाइव हो जाएगा, ये आ जाएगा। अब जरा ध्यान से देखिए कि क्या इनमें से कोई स्टेटमेंट दिख रही है। आप कहेंगे सर एफ डैश एक्स क्या बराबर टू एक्स है? नहीं सर, एफ डैश एक्स बराबर माइनस टू एक्स है फॉर इस रीजन के लिए। मैं कहूंगा नहीं सर। सर है तो सही, है तो सही, बिल्कुल है। ध्यान देना बेटा, मैं आपको कमाल की चीज बताऊंगा। हमारा आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर सी है। क्यों है, जरा ध्यान से देखिए।
अगर आप at x equals to one की बात कर रहे हैं, at x equals to one की बात कर रहे हैं, तो मुझे बताइए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना हो जाएगा? Sir left hand derivative function में लेफ्ट हैंड की वैल्यू डाल देंगे तो माइनस के टू आ जाएगा, है ना। राइट हैंड डेरिवेटिव कितना हो जाएगा आपको? सर राइट हैंड डेरिवेटिव में वन यहां डाल देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा बेटा? वन अपॉन में वन, सर वन आ जाएगा। अरे यार ये तो डेरिवेटिव ही एग्जिस्ट नहीं किया, यहां तो डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं किया, तो इसका मतलब at x equals to one पर हम लोग बोलेंगे नॉट डिफरेंशिएबल है दोस्त। क्या है? नॉट डिफरेंशिएबल है, तो मैं at x equals to one पर बात नहीं कर सकता हूं, और इसी वजह से मैं कहूंगा कि सर ये जीरो से वन पर डिफरेंशिएबल है। ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही जवाब हो जाता है। क्लियर हो गया? ठीक है, काफी अच्छा सवाल था, काफी कंसेप्चुअल क्वेश्चन था। चलते हैं अगले सवाल पे। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? A function is defined as follows, f x बराबर माइनस एक्स अपॉन में मॉडुलस, मॉडुलस एक्स नहीं, मेरे मुंह से मॉडुलस एक्स निकल गया, इसका मतलब कुछ जरूरी है, चलो ध्यान से सुनना। रूट एक्स स्क्वायर दिया हुआ है for x not equal to zero और जीरो दिया है for x equal to zero, which one of the following is correct. भाई मैं देखकर बोल सकता हूं कि ये फंक्शन जो है डिसकंटिन्यूअस है at x equal to zero. कैसे बेटा? आप लोगों को ये बात लिख लेनी है अपने दिमाग में, कॉपी में, जहां पर भी, कि under the root x square जो होता है बेटा वो मॉड्यूलस एक्स होता है। क्या होता है sir? Under the root x square जो है वो मॉड्यूलस एक्स होता है। तो ये फंक्शन जो होगा, ये फंक्शन आपका इस रूप में आ जाएगा, एफ एक्स बराबर यहां पर आ जाएगा बेटा नेगेटिव एक्स के लिए, एक्स लेस देन जीरो के लिए आपके पास आ जाएगा एक्स अपॉन में माइनस एक्स आ जाएगा, एक्स ग्रेटर देन जीरो के लिए एक्स अपॉन में प्लस एक्स आ जाएगा, और एक्स इक्वल टू जीरो के लिए इसने आपको जीरो दिया है, तो ये बन जाएगा माइनस के वन, ये बन जाएगा प्लस के वन, ये बन जाएगा जीरो। तो अगर आप इसका ग्राफ ड्रॉ करोगे मेरे दोस्त, है ना, ग्राफ ड्रॉ करोगे तो आप बोलोगे sir x greater than zero के लिए प्लस वन बन रहा है, यानी ग्राफ ऐसे बनेगा। Sir at x equal to zero के लिए जीरो पर बन रहा है, और sir at x less than zero के लिए ग्राफ कहां बन रहा है sir? At x less than zero के लिए ग्राफ यहां पर बन रहा है। तो सर जीरो पर तो ये फंक्शन लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं कर रहा, Continuity भी एग्जिस्ट नहीं कर रहा, तो डिफरेंशिएबिलिटी भी क्या ही होगा। तो हमारा आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है कि f x is discontinuous at x equals to zero. ठीक है दोस्त, चलो फिर अगले सवाल पे चलते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर कि इफ एफ एक्स बराबर under the root nine minus x square है, then what is the limit this. बेटा ध्यान से देखो, अगर x टेंडिंग टू वन है तो क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं कि सर x की value one plus some derivative, some very small value होगा, तो इसका मतलब ये हो जाएगा सर h की वैल्यू टेंडिंग टू जीरो हो जाएगी, तो ये लिमिट आपका बन जाएगा limit h tends to zero. ठीक है, यहां पर आ जाएगा f x plus one, f x plus h आ जाएगा, माइनस बेटा यहां पर सॉरी x नहीं आएगा, x की वैल्यू आपने वन प्लस एच ले लिया है, माइनस एफ वन आ जाएगा, और डिवाइडेड बाय बेटा x माइनस वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, h हो जाएगी। सर ये तो डेफिनेशन है किसकी, एफ डैश वन की फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड की है, है ना। किसकी डेफिनेशन हो गई बेटा, एफ डैश वन या कैपिटल एफ लिखा हुआ और बार बार मैं स्मॉल एफ लिख रहा हूं, एफ डैश वन की डेफिनेशन हो गई। तो सर हमारे पास इस फंक्शन का डेरिवेटिव कितना हो जाएगा, एफ डैश हो जाएगा चेन रूल लगाने पर वन अपॉन में twice of under the root nine minus x square, chain rule लगेगा बेटा, फिर चेन रूल लगाएंगे नाइन माइनस एक्स स्क्वायर में तो इसका हो जाएगा माइनस के टू एक्स, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो अब आप लोग यहां से एफ डैश वन की वैल्यू बताइए, तो आप कहेंगे सर माइनस के वन अपॉन में under the root nine minus one का स्क्वायर यानी माइनस के one upon two root two हो जाएगा। तो यही वैल्यू हमें मिलेगी बेटा माइनस के वन अपॉन में टू रूट टू, यानी इस लिमिट की वैल्यू क्या हो जाएगी दोस्त, माइनस के one upon two root two. So option number C is the correct answer. ठीक है, काफी अच्छा सवाल, काफी बेहतरीन क्वेश्चन। मतलब अगर आप इसे सही तरीके से देख पा रहे हैं तो इसे लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप मेंटली करें कि सर मुझे डेरिवेटिव निकालना है और डेरिवेटिव में वन रख देना है, वही इस लिमिट की डेफिनेशन हो जाएगी, वही इस लिमिट की वैल्यू हो जाएगी। बढ़िया, चलो सर अगला सवाल देखते हैं। Now this is the next question. For the next two items that follow, a function fx is defined as follows this. ठीक है, तो आप देखें कि सर इसका, इस फंक्शन का at x equals to zero पर बात कीजिए दोस्त। सबसे पहले at x equals to zero पर बात कीजिए, तो आप मुझे कहेंगे कि एट जीरो पर, एट जीरो पर सर लेफ्ट हैंड लिमिट कितना आ रहा है? सर जीरो के लेफ्ट में अगर फंक्शन देखें तो ये फंक्शन चल रहा है ना, तो ये हो जाएगा सर एट जीरो पर हमारे पास पाई आ जाएगा जीरो रखने पर। राइट हैंड लिमिट कितना आ रहा है सर? राइट हैंड लिमिट ये वाले फंक्शन पे कॉस की वैल्यू जीरो रख दो बेटा, कॉस जीरो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो यहां पर भी पाई आ जाएगा। सर एफ जीरो कितना आ रहा है, जीरो। सर इक्वालिटी इस पे होल्ड कर रही है, इसका मतलब इसका आंसर भी पाई आ जाएगा। तो यहां से मुझे समझ में आता है कि लिमिट भी एग्जिस्ट कर रही है और कॉन्टिन्यूअस फंक्शन भी है। साथ में बेटा मैं यहाँ पे at x equals to one ले लेता हूं। अब मैं किसके लिए बात करूंगा, at x equals to one. At x equals to one के लिए अगर मैं लेफ्ट हैंड लिमिट निकालता हूं दोस्त, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालूंगा तो आ, नहीं sir at x equals to one नहीं, पाई बाई टू के लिए बात करो। किसके, पाई बाई टू पर अगला फंक्शन जो है वो ब्रेक कर रहा है, मैं वन लेकर चल रहा हूं, दिस इज पाई अपॉन में टू। यहां पर चेक करते हैं सर, पाई अपॉन टू के लेफ्ट में अगर ये फंक्शन रखेंगे तो cos pi upon two sir zero होता है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट यहां से कितना आ गया सर, जीरो आ गया। राइट हैंड लिमिट बेटा यहां पर पाई बाई टू रखोगे तो pi by two minus pi by two sir zero हो जाएगा, तो राइट हैंड लिमिट जीरो आ गया। और एफ पाई बाई टू कितना हो जाएगा बेटा, एफ पाई बाई टू भी जीरो हो जाएगा। यानी यहां से मुझे समझ में आ गया कि sir function at pi by two पर लिमिट भी एग्जिस्ट करता है और कॉन्टिन्यूअस भी है।
आगे देखिए दोस्त, आगे हम लोग क्या करने वाले हैं, हम कहने वाले हैं सर एक बार ना एफ डैश एक्स भी निकाल लो। एफ डैश एक्स निकालोगे तो आप कहोगे सर एक्स प्लस पाई का डेरिवेटिव हो जाएगा हमारे पास वन हो जाएगा, पाई कॉस एक्स का डेरिवेटिव बेटा माइनस के पाई साइन एक्स हो जाएगा, ओके। और x minus pi by two का होल, होल स्क्वायर अगर करोगे तो ये twice of x minus pi by two हो जाएगा। तो ये मेरा कौन से रीजन में बेटा, x belongs to minus के पाई से लेके जीरो वाले रीजन में, ये मेरा x belongs to zero से लेके पाई बाई टू वाले रीजन में, और ये बच्चा x belongs to pi by two से लेके पाई बाई टू से लेके पाई के रीजन में ये ये रेस्पेक्टिव डेरिवेटिव्स हमारे पास आ रहे हैं। तो जरा ध्यान से देखिए सर, यहां पर भी मैं वही चीज बोलूंगा कि पहले आप at x equals to zero पर देख लीजिए, ठीक है, या फिर मैं इधर ही इसको कर लेता हूं कि मैं इधर ध्यान से देखें दोस्त, मैं अगर सर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की बात करूं, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना है सर, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव तो सर वन आ रहा है हमारे पास, है ना, एट एक्स इक्वल टू जीरो पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव वन आ रहा है। राइट हैंड डेरिवेटिव कितना आ रहा है सर, राइट हैंड डेरिवेटिव अगर मैं जीरो डाल दूंगा तो साइन जीरो जीरो हो जाएगा, तो सर इधर से आ जाएगा जीरो, यानी मुझे ये पता चला कि सर ये नॉट डिफरेंशिएबल है। इधर देख लेते हैं sir, at x equals to pi by two के लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव करेंगे तो सर यहां पर पाई बाई टू डाल दोगे तो साइन पाई बाई टू हो जाएगा वन, तो मेरा आंसर आ जाएगा माइनस के पाई। राइट हैंड डेरिवेटिव की बात करोगे तो राइट हैंड डेरिवेटिव में यहां पर पाई बाई टू डाल दोगे तो बेटा आपका टू इंटू जीरो आ जाएगा, यानी आपका आ जाएगा जीरो। और यहां से देखकर मैं बोल सकता हूं कि सर यहां पे डिफरेंशिएबिलिटी नहीं मैच कर रही है। तो आप क्वेश्चन देखते हैं, पूरा स्टडी करने के बाद अब हम क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन ने पूछा कि सर क्या फंक्शन जो है वो कॉन्टिन्यूअस है एट एक्स जीरो पर? हाँ सर। क्या फंक्शन जो है कॉन्टिन्यूअस है at x equal to pi by two पर? हाँ सर, यानी both one and two is the correct answer. गया, इतना समय बिताने के बाद ये क्वेश्चन हलवे की तरह गया। अगला सवाल भी देखो मेरे दोस्त, अगला सवाल क्या कह रहा है, क्या फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल है एट एक्स जीरो पर? नहीं सर। क्या फंक्शन जो है डिफरेंशिएबल है at x equal to pi by two पर? नहीं सर। तो नीदर वन नॉट टू हमारा आंसर हो जाएगा। ये भी धुएं की तरह उड़ गया, खत्म सवाल। भाई इसी तरीके से है सारी चीजें। मैं आपको फिर से एक बार यहां पर एक झलक दे देता हूं। हमने क्या किया, फंक्शन को left hand limit, right hand limit और फंक्शन की वैल्यू चेक करी वहां वहां पर, तो Continuity और लिमिट एग्जिस्टेंस की बात हो गई। जब हमने फंक्शन को उनके रेस्पेक्टिव इंटरवल्स के अंदर डिफरेंशिएट किया और वहां पर हम लोगों ने वैल्यू रखा, तो हमारे पास लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव्स की वैल्यू है, वहां से हमारी डिफरेंशिएबिलिटी चेक हो गई और उसके बेसिस पे हम लोगों ने आंसर कर दिया। सो ये था हमारा आखिरी सवाल और इसी के साथ बेटा सारी चीजें मैंने आप लोगों को, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत जरूरी है, वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। अब आप इसकी ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें, क्योंकि सवालों को सिर्फ जीतने का एक, एक ही तरीका है और वो है प्रैक्टिस। तो प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, बस इतना ही आपको करना है। पहले आप क्या कर सकते हैं, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस को लगा सकते हैं सो that ज्यादा प्रैक्टिस हो जाए और आपको कॉन्फिडेंस आ जाए, कॉन्सेप्ट आपका बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाए। एंड then उसके बाद प्रीवियस ईयर्स मैंने कुछ करवा दिए हैं, कुछ आप लोग कर लेंगे और इसी के साथ पूरी प्रैक्टिस हो जाएगी। So that was all guys, thank you very much. मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।